अच्छी काल जी वागता थोड़ा साथे प्लेटफार्म अस्टर क्लासीज पत्याला थे बहुत सारे बच्चेयां दी एक वैरी सी कि सर जुमें के तुसी अपनिया प्राणिया वीडियोस चक्या सी कि तुसी साथे वास्ते करेंट फेर्स लेके आओगे जदो ए एक्जाम होन ठीक है जिमें के त्यामनों भी पता है कि जड़े अपने होनों और वाले एक्जाम है ठीक है इन्ट पुश्प उल्जन होगी है ते जड़े अपने सिनियर असेस्टेंट दे एक्जाम है लगा तार एक टास्क पहर रहे है कि पता नहीं होन गे के नहीं देखो बच्चे मैं एक तान बेस लेगाल इंशोर करना कि भी शक के एक्जाम बेशक कोश समय ली पोस्ट पॉन हो रहे हैं जहां हो सकते हैं पर इननह होनों और ज्यादर ज्याद्न टाइम ली पॉस्ट पॉंड नहीं होना सरकार कि यह कोशिश हा कि चावी एक्जाम्हें पोस्ट कों किता भी बहुत थोड़े समेली पोस्ट पॉन करिये, जो साड़े थे ही बैकलॉग ना कलियर, कठा हो जी साड़े वास्ते, तो जेड़े बच्चे अपड़ी त्यारी करना चांदे हैं, वो बच्चे ये जेड़े साड़े करेंट अफेर्स है, जिनना नो उसी पूरे दे पूरे होगी, क्योंकि कुछ संसादना दी कमी होन करके ते अपने आप चे बिजी होन करके इस स्क्रीन कले इंगलीज चे चाल रही है, मगर दूसरी गल पर जे में के त्यानू इस चीज ते मान हमेशा रोगा कि जे असी अपॉइंटमेंट साला टॉपिक पड़ाया है, ता पूरी क्रेंट फेर दे नाल स्टैटिक दी बहुत इंफरमेशन मिली है, जे त्यानू ये कॉंटेंट बहुत चंगा लग गया, तो उसी बाकिया नाल जरूर शेयर करेओ, ता जो इस तो बाद इंडेक्स, इन्वाइर्मेंट, एकॉनमी लगातार असी टॉपिक वाइस क्रेंट फ या मैराथन्स उन्हा तक पचा दितियां गया ने, ठीक है, पर क्रेंट फेर्स नू लेके भी किसे बच्चे दे मनज कोई ख़दसा ना रहे जे, इस करके कमी यासी योदेच मनी रहन देनी, तो तब तो पहली गाल जेड़े बच्चे आनू ये क्रेंट फेर्स अच्छे ल त्यार करन दी कोशिश करांगे, मस्टर क्लासिज पट्यारा दे प्लेट फॉर्म थे बहुत बच्चे, इल्म पंजाब जो साड़ी बुक सी, ओ, अड़े को अवेलेबल हो चुकी या होना, एड़े मैं एश्योर अमीद कर दा कि जे थोड़े किसे नाल दे साथी ने मगाई होदे तो पड़ो, चेक करो, जे त्यानों लग गया कि ये कताब वाकई डिजर्व कर दिये दिच इन्नी में तहागी हो तो तुसी साड़ी ये कताब जड़ी हो, इल्म में पंजाब ए मगवा सकते हो, इस तो बिना साड़ी दूसरी कताब पंजाबी पेपरे, जेडी कताब असी पहला रिकमेंड किती सी, जिन्नों असी पीले कवर दी कताब कहन दे सी, उसे कताब दे विच उन 15 पेपर मगर एड करते है, पंजाबी पेपरे दे सारे, जो सारे नों इकको जगा ते पंजाबी पेपरे दे मिल सकन, उस तो बिना ओधे अंदर दे कंटेंट बारे ता तुसी जान दे ही हो सारा, ठीक है, तो नेक्स्ट इस तो बाद अगली चीज मैं दसना चौना कि जेड़े भी मस्टर कलासिज पते आड़ा दे कॉंटेंट नों देखना चौन दे है, ठीक है, तुसी सारे पंजाब गवर्मेंट जॉब्स दी टैब च जाके, एक ग्रीन कलर दा कॉर्सा, P, S, B, पंजाब फूलस, वो दे अंदर जाके, मैराथन दे फोल्डर च जायो, पंजाबी दी मैराथन सारी उपन पई है, पंजाब जी के दी, तो सारे पंजाब जी के दी, फुल मैराथन ने जॉइ कर सकते हो, वो सारी आलमोस्ट इलमेंजाब अनलम मैच कर किसी नों भी दिक्कत ना आवे, इस तो बिना जेड़े बच्चे, आई एस, PCS दी त्यारी कर रहे हैं, तो किसी उस करके, मस्कर क्लासिस पटे आना जुड़ना चाहूंदे है, वो भी सानों अप्रोच जरूर करने, ठीक है, और तुसी ये करेंट फेर्स नों पूरा देख है, विकॉज ओबिएस जी का अला तुसी सानों दस होगे, सानों होर क्लियर होगा, सानों पता लगोगा, एस टाइप दे करेंट फेर्स ग्रूप बी दे पेपरांच नों धिक्कत दे रहे हैं, तो उन्हा दा सी हाल कड़के जरूर देए, थैंक यू अजी, तो अज अपना स्टार्ट करन जा रहे हैं, तो अपने टॉपिक दा नामा, क्रेंट फेर अपोइंटमेंट्स, बिस्कली निया ट्वेंटी ट्वेंटी फूर दे विच्क्रेंट फेर्स अपोइंटमेंट्स होई या ने, ठीक है, चाहिए, जायो किसी भी फील्ड न स्टार्ट कर दें, सब तो पहला, सब तो पहला क्रेंट फेर अपने कुल हैगा, नियू चीफ सेक्टरी ऑफ पंजाब, बिसिकली एगल समझे ना डिया, के जदो में असी कॉंस्टिटीशन जा पॉलिटी पढ़ दे ना, ता जदो में असी स्टेट लेवल दी पॉलिटिक् सब तो बड़ी पॉजीशन हों दी है, सीम दी चीफ मिनिस्टर जिन्नों सी मुख मंत्री कहने है, बड़ जैसी सिवल सर्वेंट्स जनि के ब्यूरो क्रेट्स दी, जैसी उनना डिगल करिए, ता उनना जैसी सब तो उच्ची औदा जड़ा हुंदा है, सब तो हाइस्ट कंट्रोल करन वास्ते एक अथोर्टी हुन दी है तो रीसेंटली पंजाब गॉर्मेंट चेक बहुत बड़ा चेंज देखन नो मिलया पंजाब गॉर्मेंट ने अपने प्राने चीफ सेक्टरी अनराग वर्मा नो रिप्लेस करके उना दी जगह ते कैप सिनहा नो पंजाब न जी कर एक कोई प्राइशन एक्जिस्ट कर दी यह था कि एड़ी कोई फिक्स्ट नियोर और अगेरा दा कोई कॉनसेप्ट नहीं है फिक्स्ट नियोर दा मतलब हो गया कि एड़ी कोशिशे हुन दिया कि ओ आपने स्टेट दे सीम वास्ते वध तो वध कम कर सके इस करके CM call full authority है कि वो कदे भी अपने chief secretary नो replace कर सकता है जे उना नो लग गया है कि वो उना दी सोच दे मताबक जो मादी frequency आपस्ट मैच नहीं कर रही इस करके chief secretary दी post दी कोई tenure नहीं हुंदी समझो गल कैप सिन्हा senior IAS officer ओना नो पंजाब दे नमे chief secretary अपॉइंट कर ले आ गया है ओ पंजाब दे 43rd तरताली में chief secretary है एक गल बड़ी important है कि पंजाब दे विच्छे जे जदो हो भी नहीं महा जणनों मिलिया chief secretary बार एक गल पहली गल एक ने ओर दे दाएरे चो बार हुंदा है बच्चे एदी कोई fixed ने ओर नहीं हुंदी दुजी गल हर स्केट दा civil servants दा जड़े IAS officers हुंदिया उनना दा civil service board हुंदा है कि वह से civil service board दा head ex-official automatically head chief secretary हुंदा है एकना शब्द बहुत important बोल रहे हैं बच्चे मैं तो डिवास दे order of precedence जदो अपनी कहाँ दे कि एक शेर दा DC एक शेर दा SSP कठे होगे के दे वास्ते कुर्सी खाली होगी मुख मंतरी ते governor साब कठे होगे पहला importance किन्यों दिती जाओगी this concept is called order of precedence government of India पार्त सरकार दी home ministry द्वारा एक order of precedence दी list बनाई गई है यह कोई मैंनों पुछे कि उस order of precedence दे विच चीप secretary दी position केड़ी है बच्चे उस order of precedence दे विच जो home ministry द्वारा एक लिस्ट जारी किती गई है वो दे तुसी पहले साथ जरूर याद कर लेओ चीफ secretary केड़े नमबर तेया president केड़े नमबर तेया vice president केड़े नमबर तेया prime minister केड़े थे एक लिस्ट पहले साथ ते अनुसार याद होने चाहिए थे यह and a order of precedence दे लिस्ट कौन रिलीज कर दा है ministry of home affairs government of India क्लियर गल जो भी important गल्लान सीखिया हूं मैं तनुक्लियर करती है एक state दे चीफ मिनिस्टर को पूरा राइट होनदा है कि वह अपना chief secretary appoint कर सके ठीक है इस करके जिस state दे विच भी chief secretary appoint करना है गवर्नर चीफ मिनिस्टर दे कैन ते उसे बंदे नूँ ओस state दा chief secretary निउक्त कर दिन दा है तो एगल अपने आपच बहुत important है तो पहला fact अपना cover हो गया नेक्स्ट उस्तो बाद अगली news अपने वास्ते आगी new director of enforcement directorate परवर्तन दे शालिया जिन्हों से परवर्तन देशक भी कहा दिने है enforcement directorate भी कहा दिने है ED एदा बड़ा famous नाम हा असल दे विच बच्चे ED दा कम किया जदों में एना एक जेहे प्रकारदी अजंसी या जेदा कमा साड़े देश देश देविच मनी लॉंडरिंग वर्गे जो offense ने crime ने उनना नू कर्ब करना ना नू रोकना जदों साड़े देश चो पैसा बार जानता है बारों मनी लॉंडरिंग होके वाइट होके वापस होंदा है जा साड़े देश चो बार पैसा मूव कराया जानता है उस वेड़े दे फिनॉमेना दे विच एडी दा रोल सामने होदा है मनिस्ट्री ओफ फाइनांस दे अंतर जड़ा जड़ाई फाइनांस मिनिस्ट्री अवित मंतर आला है ओदे अंडर बच्चे एडी कम करता है एडी बारे सब तो इंपॉर्टेंट गाल ले खबरांच क्यों हुआ एडी दे नमे डिरेक्टर जड़े सीगे राहूल नमीन उन ऐड़ों सी सेंटर सरकार्दी गल्ड कर दे है न बचे या नोई एकगल पाता होना चाहिए था की सेंटर चुब 170 and factor भी टॉप मिनिस्ट्र और होनकी मिनिस्ट्र दिवी कैटेगरी हों दिया अप लेवल दे मनिस्ट्र कैबिनेट मिनिस्ट्र उसतों थलडए लेवल दे ministres, minister of state, जिनना नू राज्ड मन्त्री किया जानना है, उस तो 30 level दे ministers, d 와서 deputy minister, center Där sigaracar च Byte Il Ter난 Parakar찮ıyı है, मानगों, जे कोई कवे, किया cabinet cabinet ministers ने फैसला लेया, वी cabinet ministers हर वरी के में फैसला लेनना है इस कर कहां कम सोखा हो जै, 2-3, 3oire mentroridhar Da group बन जानता है, जिनुल अपॉइंटमेंट कमेटी दा कमा इंडिया दिया टॉप लेवल दिया अपॉइंटमेंट्स करना वो दिछ दो मंत्री या तेन मंत्री होनगे फिर हुन दिया कैबिनेट कमेटी ओन एकनॉमिक अफेर्ज आर्थिक मामलें वास्ते किनना MSP देना है असी बारों जहाज ख्रीद दिया किनने पैसे देने हैं इंडिया दी फलानी कंपणी ने दुनिया दी दुझ्जे देश दी कंपणी नो अपने अंडर एक्वायर करना है असी किनने पैसे देने हैं इस सब कम कर दिया कैबिनेट कमेटी ओन एकमनॉमिक अफेर्ज थाड़े देश दे दुझ्जे देश ने किनना अग्रेसिव होगा हम ला करना कने बार्डर त फौंज लोनींगा के नहीं ए फैसला कर दिया क्वीनेट कमेटी न कीमेटी और स्कियोर्टी सादे देश्च अर्य और केंटाइन इन्वेस्टमेंटी और चैकर बार केंटiquement कुम्स्टण में इन्वेस्टमेंटे कमेटी से नाम गनाया में टानगे出來 कमेटी ना पार्टिया ना रवय यह कैमेदा रहोगा एक कम कर दिया cabinet committee ओन पारलीमेंटरी अफेर्ज केड़ी ACCOMMODATION आली यह ओदा जड़ा प्रप्रेज हर्ट हेड़ा ओधा सदा होम मेंस्टर जानी के अमिद्शा से पार्लिमेंटरी अफेर जाली कमेटी दे हेड है गया राजनाथ सेंग आठ कमेटी या वक्षो वक्ष कम कर दी है जो दो में किते टॉप लेवल दे ब्यूरोक्रेट दी अपॉइंट मेंट देखी जाओगी तुसी नोटिस करोगे केडी कमेटी सीन चाहिए कैबिनेट कमेटी और अपॉइन्ट मेंट जाँ इन्ओ दुझजे तरीके न लेकर दिन्ध आपॉइंट मेंटी और कमेटी ओफ एवसे दा सही नामा कैबिनेट कमेटी ओण अपॉइंट मेंट एधिया है कौन ने पराइं मिनिस्टर साड़े दे देश्ट केनिया कभीनेट कमेटी इन जने ज दियां उन जदो आठ ग्रूप बानी गए उन्हें थोड़ा कि सारे कैबिनेट मिनिस्टर्स दी बस पर के इदर ले जो सारे कैबिनेट मिनिस्टर्स दी बस पर के उत्थे फैसला करने चले जो कम सोखाले नहीं होगे तो सब तो पहली गाल टॉप लेवल दियां बेरोक्रेटिक अपॉइंटमेंट्स अफसर शाही दियां पर ती कौन कर दिया कैबिनेट कमेटी ओन अपॉइंटमेंट हैडड़ बाइ प्राइम मिनिस्टर एंड इदेच अफॉचनेटली इक कुई मिनिस्टर बास हूर दसो केड़ा अमित्शा ठीक है न कैन दी लोड़ी नी एक्वेजन ही बड़ी बदिया है इनना ने राहूल नमीन एक IRS ओफिसर सी उनना नू नेक्स्ट टू इयर्स दी टनेवर वास्ते एडी दे डिरेक्टर नुक्त कर ले है ठीक है बड़ी एंट्रेस्टिंग अला है तो बंदे इकको बैच दे IRS ओफिसर मेरे साब नल जे मैं गल्त ना हुमा इन 91 दे विच IRS बने सी तो बंदे इकको बैच दे IRS ओफिसर एक ने IRS दी पोजीशन चड़ के प्रगल दा राच उनेया दो हैर एक दे विच एंजी यो बनाई फिर उस्तो बाद संगर्श किता 2014 दे विच ओ एक स्टे IRS ओफिसर नूँ अरेस्ट किता है इडी दे मामलेच ओनों IRS ओफिसर जेड़े सीगे प्राणे जेड़े किसे स्टेट दे मुख मंतरी वी सी होन उनना ने अपनी पोजीशन तो स्तीफा देके अपने नाल दे किसे होर नूँ उस स्टेट दा जान यूटी दा सी एम बनाता है समझेगे ना कल वटा कोइंसिडेंट दो आई एरस ओफिसर आपस्ट एन्ने साल बाद मिले होना ते इस तरीके ना मिले होना कि एक अरेस्ट कर रहा होवे ते दुझ्या अरेस्ट हो रहा होवे ठीक है ना त्यानू उस मुख मंतरी दा नाम ही पता होगा होने चीज़ां दस जाब दे विच कोई मैटर होया क्रप्षन दा एडी नू कोई मतलब नी पता लग गया कि यो स्क्रप्ट क्रप्षन ना कमाये होए पैसे नूँ पार न जाया गया एडी अपने आप सीन जा जान दी है मेरी गल समझेगे ना सो एडी जेडी यह ए बनी सी एक मई 1956 मनिस्ट्र मिनिस्ट्РЕ कौन दिरमला सीतार मन पांज के शेड़ डपार्टमेंट था कामा कमोना मली और्टमेंट खणर करना डपार्टमेंट ऑफ एक डपार्टमेंट दा कमाहा करना था डपार्टमेंट अप प्रटमेंट हो मेंनेजमेंट येडे अंटर साध्यए व डिया प्यास दूसें इंडिया नोयल कोरपरेशन फुनी कोरपरेशन ॹ्प हिंदुस्तान प्रट्रोलियम और श्रेशन अामा डिपर्टमेंट थेर्टमेंट देशन जन्तन योजन आयोजन सम्रीदी योजन चलोना Department of Financial Services, इनना सारे डपार्टमेंट्स चो एक डपार्टमेंट बड़ा इंपोर्टेंट है, जेड़ा साधे देश चो रेवीन्यू कठा कर दा है, नामा Department of Revenue, ओस डपार्टमेंट दे अंडर केडी अजंसी कम कर दिया, जिन्नों मैं Economic Intelligence Agency कहूँँगा, ED, वोन स्पोस करो, ED वाल दे तहत मिलिया होन गिया, ED नू ताक्ता मिल दिया, प्रवेंशन ओफ मनी लॉंडरिंग एक्ट 2002, इननू कहन दे पमला, एकका Foreign Exchange Management Act, ए फेमा एक्टा, बड़ा मशूर एक्टा बच्चे, साधे देश च फॉरान एक्स्चेंज, जेडा वदेशी मुद्रा है, ओदा बार ज दिया चौना, जे ओदेश इर्रेगॉलरिटीज पाईया गईया था थोड़े ते केस चलूगा फेमा दा, जे कर तुसी पैसे नू ब्लैक मनी नू वाइट कर दे फड़े गए था केस चलूगा पमला दा, Prevention of Money Laundering Act, जे तुसी इंडिया चो पैसे कमा के पगोड़े होके बा कनून जेडे मैं लखाये या, जा लिखे होये या, इना तिनना दे तहद कारवाई करन दी पावर, किसे ते एक्शन लें दी पावर के दे कोला दसो के, ED कोला, दसो जी ED बारे समझा गया, यार जे बाई चांस बच्चे तानू ED बारे पेपर कोई सवाल आई जाए, कई वर अप्शन जेते होने, तेन एक्ट आ जेते होने, एक होर एक्ट जेता होए, तसानू अप्शन ED बनी कदो, बच्चे ओधे बारे सवाल आ सागता है, ठीका, ED वर्क्स अंडर, which of the following department of finance ministry, ED हेट लिखे हैं, चो किस ministry दे अंडर काम कर दी है, किन्ने सवाल एक कोशन चो बनगे ठीका, जस्ट एक अपॉइंटमेंट दी गाल होई सी, कि ED ने अपने नमे डिरेक्टर जेड़े हा, उनना दी निक्ती किती है, नमे डिरेक्टर दी अपॉइंटमेंट किती है, एनी डाउट, next, गया जो बच्चे, NSG दे नमे डिरेक्टर जनरल, DG जेड़े है, ब्रिगू ED, NSG दा कॉंसेप्ट किया, बच्चे, 1984, जदों इस देश दे विच एक बहुत बड़ी उथल पुथल होई सी, गूल्डन टेंपल दे, ब्ल्यू स्टार ओपरेशन दे नाल, एक बहुत बड़ा हादसा जड़ा सी गा, उन्हों अन्जाम पचाया गया, उस तो बाद इस दे security force दी लोड़ा, जेड़ी इस देश दे टॉप officers नूँ, जहां इस देश दे टॉप लेवल दे politicians नूँ, security परवाइड करा सके, उदों होंद चाहिए, national security guard, समझागी चीज, 1984 जही इस दे बढ़न दियां, सुहां लगियां सी गियां, कि इन्नों एक तरीके नाल शुरू कित कर दो, पर उदकुल कोई ताकत ना होवे, फिर बड़ी मारी गल, उन्हें एक क्यों, मन लो, किसे बंदे नूँ, NSG दे कमांडों मिले होए है, ठीक है, ओ बंदा बहुत तगड़ा, फिलेंशल परसनेल्टी रहा है, उन्नों NSG दे कमांडों मिले है, तो बंदा NSG दे कमांडों मैं को सीनियर मोस्ट IPS ऑफिसर, ताकि NSG दे कमांडों उन्नों कुछ कह सकदा गयों, एक कह सकदा होगा, पर जे NSG दे कमांडों ताकता मिलिया होगा, बच्चे दाकता हमेशां लौतों मिल दी है, इट मींज NSG दे कमांडों तो बना होना था, कोई फैदा ही नी सी नेशनल स्क्योर्टी गार्ड एक्ट, तुसी कहोगे सर, जदो किसे चीज नों पार्लीमेंट बना दिन दी है, फिर दा की मतलब, बच्चे ओ चीज विदानिक हो जान दी है, इंगलीश चो दा मतलब होनदा, स्टैचुटरी, जदो में एक स्टैचुटरी बाड़ी बन जे किस मनिस्ट्री दे अंडर कत काम कर दिया, मनिस्ट्री ओफ होम फेर्ज, एदे जड़ा सब तो सीनियर मोस्ट आफिसर होंदा है, उन्नों की क्या जानदा है, उन्नों क्या जानदा है, डिरेक्टर जनरल ओफ एनसजी, ते रीसेंटली किनना दी अपॉइंटमेंट किती थंडर, ठीका, एक उपरेशन, एक उपरेशन वुड्स वोस्त, एक ब्लैक थंडर, ए ब्ल्यू स्टार तो बाद होए दो एक्शन सी, जित्थे अमरित सर दे गोल्डन टेमपल च दुबारा फिर आर्मी नों इंजेक्ट किता गया सी गा, ठीका, ए बड़ा कॉंट्रोवर् थे हमला करंदी कोशिच थी, एक उपरेशन ब्लैक टर्नेडो, जदों 2008 थे बिच ताज होटल थे हमला होया सी, उदों अपरेशन ब्लैक टर्नेडो चलाया सी इनना ने, तो कई वरी पेपर च आवी जानदा है, कि ए उपरेशन इंडिया दी केडी स्क्योटी अजंसी द्व दिस इस पीडियाफ जाके पढ़ लो, तो तुसी मैंनों लगदा, आप भी रटा मार लोगे, बट जे बैग्राउंड क्लियर होगा, तो मैंनों लगदा कि एक कोश्चन दी जगा, ते पांच जटों शेस वाल जड़े है, थोड़े सॉल होने चाही दे है, जा नों भी पता पादे स्पीक कर सी किनना नों चुणे आए दबारा फेर ओम बिरला नों, जेड़े की राजस्थान ते कोटा तो मेंबर ओफ पार्लीमेंट ने, बच्चे एक गल याद रख्यों, इंडिया दे विच्च जे मैं गल कमा, असी अज बाय कैमरल सिस्टम चाह, इंडिया चे ए हिंदी पंजाब भी आ ले ना आता बच्चे 1954 जा 55 ची दिते गए सीगे, अ लोकसभा ते राजसभा, दो हाउस जदो साड़े देश दे सेंटर चाह, इट मेंज साड़ी पार्लीमेंट बाय कैमरल बहु सदनी, जेते च दो सदन हों दे या, बाय कैमरल ना मतलब एक लोकसभ सबात एक राजसभा, बच्चे अजादी तो पहला, बिफोर इंडिपेंडेंस, इनना नो क्या जान्दा सी, सेंटर लेजिसलेटिव असेंबली ते सेंटर लेजिसलेटिव कॉंसल, लोकसभा नो केंदरी विदा आनसभा, जनिके सेंटर लेजिसलेटिव असेंबली ते उन पासे हाउस ओंदा सी सेंटर लेजिसलेटिव कॉंसल ओद चेर्मैन टे डिप्टी चेर्मैन किया जन्दा सी गार पर 1935 तो भी पहला ये शब्द निसी वरते जांदे उदो शब्द वरते जांदा सी प्रेजिडेंट टे वाइस-प्रेजिडेंट समझो मेरी गाल पीकर टे ड करवर्मेंटने 1909 axe किता गार्मेंट ऑफ इंडियां एक्ट नाइंटीन नाइंन्टिन नाइंटीन इन्टि ने अभ安 इंडियां डी लैजिसले चर्नू बाइए केम्रल किता गया अग से अनल isset सेंटर लेजिसलेटिव कांसल दो सदन बनाएं गए दो समय गक इना हाउस में जाओ सेड़े छो ये उन्व प्रेज्डेंट टे वाइस प्रेजडेन्ट करहा नैची año 35 चाह में टिप्टी चेर में दा नाम बदल दता गया नाइंटिन फिफ्टी तो बाद असी इना नूं हाउस ओफ पिपल ते कॉंसल आप स्टेट्स कहना शुरू करता फिफ्टी फोर दे विच असी इना नूं हिंदी नाम भी देते लोग सबाते राज्य सबा कॉंसेप्ट कलियर होगे इट मेंज चानु भी समझा आगया कि जे कोई कवे कि सेंटर लेजिसलेटिव असेंबली दा पहला प्रेजिनेंट कौन सी तक कबर आना जायो विकॉज उदे नाकबर आना कार ने है क्योंकि 1935 तक नाम प्रेजिनेंट दे डिप्टी वाइस प्रेजिनेंट चले है खेर आजो होना पैना नो कवर करन दी कोशिश कर दे है जदो 1921 दे वेच बनी सी ना है 1921 सेंटर लेजिसलेटिव असेंबली फेडरीक वाइट पहले प्रेजिडेंट सी गे 1925 पहली वार किसे इंडियन नो प्रेजिडेंट बनन दा मौका मिले आसी स्पीकर नहीं सी बनेया क्योंकि बच्चे उदो स्पीकर शब्द वर्तियाई नी सी जान्द पहले इंडियन जिनना नो ये मौका मिले आसी ओसी वित्धवाइप टेल वल्लवाइप टेल इंडिया दे एक बड़े मिशूर फ्रीडम स्ट्रगलर ने उनना दे छोटे प्रासी वित्धवाइप टेल ओ पहले इंडियन सी जिनना नो ये मौका मिले आसी अजादी तो बाद जदो देश अजाद हो गया ते 1952 दी एप्रेल के मई 1952 ज़ पहली वार ए लोकसभा बनी उधा उधा नाम लोकसभा नहीं सी होया जे नो हाउस ऐफ पिपली कहनदे सी ओस बेडे नाम आया MA अयंगर पहले सोरी गनेश मलवेंकर जी ए मलवंकर ओ पहले स्पीकर बने में अयंगर ओ पहले डिप्टी स्पीकर बने जीवी मलवंकर गनेश मलवंकर जिनना नू क्या जन्दा है यूपी तो बिलॉंग अर्दे सी के एंड इनना नू असी फादर ओफ लोगसभा भी इसे करके कहने है कि सदी देश दी अजादी तो बाद बनी लोगसभा दे पहले स्पीकर फिर एक मौका आया मीरा कुमार जे मैं गल्त ना होँआ ता आई थिंक दो हियार नौच मीरा कुमार पहली ट्राइबल ते होर शड़ो पहली वोमेन स्पीकर ओफ लोगसभा फिर उस्तो बाद मौका मिलेया सुमित्रा महाजन दुजजी वोमेन उस्तो बाद फिर मुद्धी जी ने ओम प्रकाश बिरलानू 2000 बनाता ते 24 भी उनानू बनाता सो पहली woman दा नाम की हो गया सुमित्रा मीरा कुमार पहले speaker after independence अजादी तो बाद speaker पहले दा नाम की हो गया जीवे मलवंकर जदो अजादी तो पहला पहला Indian ओदा की नाम हो गया वित्वभाई पटेल वैसे जदो legislative assembly 1921 चुप हो दा चाही सी जे उदों दी गाल करी है ता पहला पेडरिक वाइट ते जे कोई मिन्हों कवे बच्चे जिस दिन असी ये lecture ला रहे हैं उस दिन इस लोग सबाद speaker दा नाम किया ओं बिरला मिन्हों लगदा हर एक हो concept जड़ा मैं दसना चौना है ओं clear हो गया बाग की दा पॉलिटी जपढ़ देओ कि speaker जड़ा है अपना resign deputy speaker उन्हों दे पहुंदा है ते उन्हों effective majority ना remove किता जा सकता है constitution दा article 94 अनुशेद 94 बचे speaker दे removal दी गल करता है तो मैं उमीद करता है कि ये concept clear हो गया होगा ठीक है बाकि प्लीज देखो एक गल बड़ी clear है बचे facts बहुत important ने असी अकसर जड़े facts जड़े है वो जहां तक compile न पहुंदे एही एक बड़ा बड़ा कारना कि साड़े facts जड़े है मजबूत नहीं हुंदे next पहली बार Supreme Court कोई जज आया है बच्चे मनीपूर्तों ठीका खबर आई है तो justice कुशितवर सिंग Supreme Court पहले जड़े जड़े मनीपूर्तों चुने गए है खेर ए गलता मिनू relevant question है नी सी बटे दे मगर दा static बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे त्या नू पता होना चाहिए कि Supreme Court दे वेच जजीज नू बड़ा ओन दी पावर पता के दे कोला Parliament कोल Parliament by Act can increase number of Judges जदो original Constitution बनेया सी ना साधी देश दी Supreme Court बनी सी 26th of January 1950 दे 28 January 1950 दे पहली मीटिंग होई सी Supreme Court दे Supreme Court दे पहले Chief Justice ही गे हरी लाल कणिया and जदो original Constitution चे पता की लिखिया होया है कि Supreme Court consists of Chief Justice and seven more Judges and number of Judges can be increased by Parliament by passing Act स्वारा सुनों के Supreme Court चे एक Chief Justice ते साते जाज होनगे ते Supreme Court दे जजजान दी गिनती पार्लीमेंट एक्ट पास करके वदा सकती है It means the power to increase number of Judges in Supreme Court is vested with Supreme Court दे वेच जजजान दी गिनती वदा ओन दी पार्लीमेंट को पहला स्वाल हो गया Original Constitution चे बच्चे किनने जजज स्प्रीम कोड दे? 8. TGI पलस? 7. आज स्प्रीम कोड दे वेच जजजान दी गिनती के निया? 34. पार्लीमेंट ने एक्ट पास करके वख्रे वख्रे समय ते जजजान दी गिनती वदा ही है आज सीजी आई पलस से 33 जजज ने ठीका? लोड पैनते एस चीज नो हूर भी विदाया जा सागता है स्प्रीम कोड दे वेचे जजजी जजज दनो अपॉइंट करना वास्ते एक परसीजर फॉलो किता जान दा है that is called collegium system बच्चे ओ collegium system बहुत ओखे तरीके ना निकल के बार आया तेन वार सप्रीम कोड दे जजजान दी अपॉइंटमेंट दा केस सप्रीम कोड च गया फर्स्ट जजज केस, सेकंड जजज केस, थर्ड जजज केस 1999 दे विच, 1900 में दे विच, होया थर्ड जजज केस जड़ा सीगा, उनने जाके ये तै किता के बई सप्रीम कोड दे जजजान दी निकती के हमें किती जवे ठीका, एक गल होर बच्चे एड़ाउन कार दिना में 2015 दे विच, Constitution मेंड करके पारलीमेंट ने एक बहुत वड़ा काम किता एक नेशनल जुडीशिल अपॉइंटमेंट कमिशन मना था के अज तो बाद जजजीज दी अपॉइंटमेंट है को लीजीम दवारा नहीं किती जाओगी कोलीजीम दा मतलब जी सप्रीम कोड दा चीफ जस्टिस पलस चार सिनियर मोस्ट जज उदे वास्ते एक कमिशन मना था ओस कमिशन दे वेचे बड़े त्रीके नल की किता गया क्या गया एक सप्रीम कोड दा चीफ जस्टिस दो सप्रीम कोड दे जज दो एमिनेंट परसनेल्टीज उनो एमिनेंट परसनेल्टीज दा मतलब हा दो बहुत मचेवर बंदे जिनना नू चुणन वास्ते तेन मेंबर होनगे परदान मंतरी लीडर ओफ आपोजिशन ते सीजे आई तिनने जाने मिलके दो इंडियन्स नू चुणन गे पलस एक देश दा लौ मिनिस्टर ते मेंबरां दा कुलीजियम आज तो बात जज्जा नू चुणूँगा सप्रीम कोड चे बात केस चले गया के जज्जा दी अपोइंटमेंट वास्ते आम लोग का दा ते लौ मिनिस्टर दा की कम भी जज्जा दी जुडी श्री सरकार दी एक्जेक्टीव तो हमेशा इंडिपेंडट होनी चाही दिया तो एस कमिशन नू इनू कॉंस्टिट्यूशन च एड़ कार दता गया सी बाएं नाइंटीन नाइंथ कॉंस्टिट्यूशनल अमेंडमेंड सप्रीम कोड जदो एकेस गया सप्रीम कोड ने एस कमिशन नू खतम करता तो आज भी सप्रीम कोड दे वेचे जज्जीज दी अपॉइंटमेंट केस तरीके नाल होन दिया कुलीजियम सिस्टम नाल केड़े सिस्टम नाल कुलीजियम सिस्टम कदों हो अधचाया सी फाइनली 1909 में जिदो तिजी बार जजजां दी अपॉइंटमेंट दा केस सप्रीम कोड गया सी उननों केंदे हां थर्ड जजज केस लोग बच्चे सब तो पहली गल जे कोई मिननों पुछे की सर अपां इंपॉटन्ट गल की करिये बच्चे करंटली दीवाई चंदर चूड साड़े सप्रीम कोड दे चीफ जस्टिस ने ठीका ते जे मैं गल्त ना होँआ 10 नवंबर 2004 तो बाद सप्रीम कोड दे चीफ जस्टिस बदल जानगे फिलहाल दी कडि ए साठै सप्रीम कोड दे चीफ स्टीस ने फिर संजीव खनना साठै देश दी सप्रीम कोड दे अगले चीफ जनीर सोसी होने शन्यौरटी वाईज स्प्रीम कोड दे विच पार्लीमेंट दे एक्ट नाल किने जज्जान दी स्ट्रेंथ हा टोटल 34 जे दिस 33 प्लस 1 दी एक्वेशन ना उरिजिनली चीफ जस्टीस प्लस साथ जजीज दा कॉंसेप्ट सी स्प्रीम कोड दे जजजीज दी जड़ी न्युकती अपॉइंटमेंट और कलीजियम दवारा हुन दी एक्वेशन दी एक सीजी आई बाकी चार सीनियर मोस्ट जज एक केस पैसला आया सी गा थर्ड जजज केस थर्ड जजज केस 99 दे विच स्प्रीम कोड दे जजजीज दी कोई मिनिमम एज नी पर मैक्सिम एज किननी फिक्स किती गई है 65 जिवें स्प्रीम कोड किनने नंबर ऑफ जजजीज होन गे एक कौन डिसाइड कर दिया पार्लिमेंट सिमिलरली बच्चे उनना दी तनखा पत्ते उननों मिलन वालिया सुहूलता चुटिया पैंचना ए सब कौन तय कर दिया पार्लिमेंट ते ए सारी तनखा दा पैसा कित्थों जान दा है एक कोश्चन दे बहान ने जी अपा इनने एफेक्ट कवर कर लेया ता इट इस मोर दन सफीशन्ट नेक्स्ट बच्चे अगे चाल देया जी अपा अगले करंट अफेर ते इंडिया दे नमे फोरण सेक्टरी कौन ने देखो बच्चे एस फ्रण सेक्टरी तोछ यह मन के चलो साधे देश दे वेच अर श्टेट नू संबन वास्ते सिनियर मोस्ट आफीशर कोण हों दा है सेक्टरी ओप स्टेट ते सेंटर दे वेचे हर डपार्टमेंट नूँ हर मिनिस्ट्री नूँ सांबन वास्ते जिवें एगरीकल्चर मिनिस्ट्री या सेंटर दी वो दे वेचे कॉफीसर होंदा है जड़ा एगरीकल्चर मिनिस्ट्री नूँ सामदा है एगरीकल्चर सेक्ट एंड बहुत इंपॉर्टन गाला के विक्रम मिश्री साथे देश दे नवे फॉरं सेक्टरी होनगे फॉरं मनिस्ट्री दे सब तो सीनियर मॉस्ट ऑफीसर कोई बहुत बड़ा करेंट फेर नहींगा पर बच्चे एक गल इंपॉर्टन समझाई के नदी अपॉइंटमेंट कि अपॉइंटमेंट कमेटी की होन दी है दुजी गल फॉरं मनिस्ट्री खबरां चागी तब अच्चे सुबरा मनीम जैशंकर ए पहला आई एफस ओफीसर सी आप निरिंदर मोधी जी ने इनना नू फॉरं मिनिस्टर बनाता तो जैशंकर साथे करेंट फॉरं मिनिस्टर ने न अपने एप सर नूवरें छेकल करता किसन कोई टाउट रहनी नी चाही दी घी का उसतो बाद सुष्मा शवरास जी बनेया जोदो दुरिंदर मुद्धी देश दे पर दान मंतरी सी खेर नाटो दे नमें सकत्तर जर्नल सेक्टरी जर्नल ओफ नेटो बड़ी सिंपल जी गाला जोदो तुसी दुनिया चे के लडाई देख रहे हो एस लडाई चे का और्गनाईजेशन दा नाम आ रहे है ने नेटो बच्चे नेटो दे कॉंसेप्ट नो समझन दी कोशिश कर दें अपके नेटो दा कॉंसेप्ट है किया नेटो दा कॉंसेप्ट किया एक ना लडाई जड़ी आज तो 75 साल पहला 75 येर्स पहला होई सी इट वाज वर्ड वार टू तुनिया दो हिस्यां चे बंडी ले लोग केंदे हिटलर हो गया हिटलर जर्मन दा मुसॉलीनी इटली दा ते हीरो है तो जपान दा पर जेड़े जिते सी ओभी बहुत है चंके नीजी जितना ले आँच चार देशां दा नाम बहुत वाद ले आ जाना वैसे था बहुत देश जिते सी एक यूके एक फ्रां चार तो पांच देशां दा नाम बहुत ले आ जान दा दो देशां दा नाम ते बहुत हाई लाइट होंदा है कि यूएसे के यूएसे सार लडाई जितन तो बाद 1945 चे आपस लड़ पे यूएसे दे मगर लगन वाले देश जड़े सी गे ओ अपने आपनों फर्स्ट चैनल लगते इनना दो माँ देशां तो जड़े तिज्जा पासा सी का जड़े किसे नालम नीसी जाना चाहों दे ओ थर्ड वर्ल्ड जड़े इंडिया वर गे देशा ओ थर्ड वर्ल्ड दे कंट्री सी के उन्नी सो पंताली तो बाद 1945 तो बाद आ जड़ा फर्स्ट वर्ल् आतिक ट्रिटी और्गनाईजेशन जिन्नों इंगलिश्च कहन दे बचे नैटो यूएसेसार आले आने कोई बहुत बढ़ी और्गनाईजेशन तनी बनाई उन्ना ने जस्ट एक समझाता किता उन्नों कहन दे वार्शा पैक्ट की गड़ा वार्शा ओल एंड दी कैपिटल वार्शाच बैके केता हून वार्शा पैक्ट ए दो में एक दुझे दे एंटी उन्नी सो नबे ता के ना दोवा गुरुपां दी लड़ाई चली यूएससार टोट गया खतम हो गया वार्शाप एक्ट भी खतम हो गया पर नैटो आज तक चाल दी आ रही है अज भी नैटो देवे चो सारे देश यूएस से एक निडडा यो दूदिस ले त crop या डे यूख या पर नेदै कौन आ नो पुच्छे ये नेटो के देशां के और नजईजेशन और ना नॉन्हूप ट दो देश, प्लस Western European countries, बनेया कतों सी, after second world war, के दी against, USSR दे against, एक के दे world दे country या, first world, second world कौन सी, जडे देश, USSR दे चेले सी, इंडिया वर गे देश, जडे अफ्रीकन देश, जडे उनना वेले आज, किसे पासे निसी हो, के दे country सी, third world country, पहली ता स्टोरी समझागी, नेटो आ कि रिउटी, जडे की प्राणे, होलेंड दे, प्राइम मिनिस्टर रहे या, उननम अपने नमे सेक्टरी जर्नल पॉइंट कर लिया, क्रेंट फेर खतम, फोन दासना बच्चे, नेटो ना रुलेटेड स्वाल, नेटो कदो बनी, just after second world war, second world war तो चार साल बाद, चार प्रैल 1949, एक ट्रीटी होई सी, नौर्थ अट्लांटिक ट्रीटी, एक होई सी, अमेरीका दी कैपिटल विशिंग्टन, फिर उस्तो बाद, नेटो दा हैड़ेकवाटर, अमेरीका नी बनाया गया, युरॉप दे कदेशा, बेल्जियम, बेल्जियम दी कैपिटल, ब्रसल्स दे वि रोकन वास्ते, जा म laver शबुत वर्तना बच्चे, सेकेंड वर्ड दी एक्स्पैंशन वास्ते, फर्स्लोंड थी इक्स्पैंशन वुंदी कंट्री दोड़ा, इबनाही गई सी, अमेरीका द्य Angarady दे च्ले, भॉर्स्त वर्ड सी, रषिया पलस रषिया दे चले, रषिइय रशिया दो नम यूएसेसर हुंदा सी विकाज रशिया इस वन कंट्री यूएसेसर बच्चे 14 कंट्रियां दा समूव सीगा यूएसेसर प्लस ओदे चेले ओंडा सी सेकंड वर्ल्ड सेकंड वर्ल्ड नू रूक्ण वास्ते बनेया सीगा तो फूर खबर कीया दो है यार चौ पाथा इक बड़ी दगड़ी लड़ाई होई सी रशिया यू रशिया उवकरीन sap जानदे ऴूगे तुसी दसकता 우린शिया उवक्रेवया लड़ाई दे कई कारण रहे हो ने अन्हां अटफहेसर लैट्टेद आकंगा यूपने आपने आपनो ने ड़ा है चौन दा द्वЭто ते नेटो दा मेंबर बनके फैदा पता की है फैक्ट सी बच्चे मैं कवर करन दी कोशिश खिती है नेक्स्ट बच्चे अगला क्रेंट फेर लीडर ओफ हाउस चान वेगाल बच्चे पता होनी चाहिए दिया दसो गे इस वार केड़ी लोकसभा बनी है अठारमी जदो नवी लोकसभा बन दी है न लोकसभा दे वेच्च एक लीडर ओफ हाउस बन दा है की बन दा है लीडर ओफ हाउस ए दस्तो साथे देश दे वेच्च जेड़ा भी देशदा परदान मंतरी होनदा है वो हमेशा लोकसभा च लीडर ओफ हाउस होनदा है वो दी वजा की है क्योंकि देशदा पर्दानमंत्री हमेशा लोगसबा देलेक्शन जित्त के होगा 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 ह पूछ रहा ता नुमैं की तुसी में टेक्णिकली दस होगे ए ओ वारान इसी तो जित्ते है ता लोगसबा ते वेच्टे लीडर ओफ हाऊस कौन होगा पीम उद्धी पीम हमेशा लीडर ओफ हाऊस हुनदा है जे करो लोगसबादा मेंबरा ते वो लोगसबाच लीडर ओफ ह लोग सबादी कालब कर देयां बच्चे हुई इस लीडर ओफ हाऊस बच्य फेड़ी देश्दे परदानमंत्री यह एए दस्तो जेडी दुज्जे नंबर देपार्टी होंदिया वो दे लीडर नुकेंद यह लीडर ओपोजिशन कंडिशन एए या उना दियां सीट्स टोटर लोगसाबा दियां सीट्टान दास प्रेसेंट होनी चाहिए या मतलए 54 तुझे नंबर ते पार्टी गड़ी है गांगरेस किन्या सीट्टा है 99 किन्या है 99 दस्तो उना दे लीडर उना ने किस-किस बंदेनु अपना लीडर ओफ ह जेडी पार्टी लोगसाबाद एलक्षन जित्ती हुन दिया उन्ना दाई एक लीडर लीडर ओफ हाउस इन साभा विहोगा उना दाई ही एक बंदा राज्यसाबा शाबाच यही लीडर ओफ हाउस होगा नंद्रिंदर मोदि जीर्म ने अपने आपनू लोगसाबा दा तुसी साम्भो राज्यसभा दे वेच लीडर बीजेपी वल्लो जड़ा लीडर होगा लीडर ओफ हाउस इन राज्यसभा होगा बीजेपी ने किन्नू बनाया है जेपी नड़ानू हाँ इंपोर्टेंट गल फुन ए गल बहुत इंपोर्टेंट है शाम नंदन मिश्रा एक कॉंग्रेस दा जेड़ा जेड़ी पार्टी लोगसभा दुजे नंबर ते हुन दिया राज्यसभा उनना दे लीडर नू कहन दिया लीडर ओफ ओपोजीशन बच्चे होगा तुसी कदे कन्फ्यूज ना होजीयो लोगसभा दे वेच लीडर ओफ हाउस कौन निरिंदर फिर नाम गल्त हो सकता शाम नंदन मिश्रा ठीक है एक अन्पार्मा क्लियर हो गया गल्थ तो एस अपनों पहला इंपॉर्टेंट सोरी मली करजन खाड़ ओगे ठीक है जेड़े बीजे कॉंग्रेस दे पर दानमी ने तो एस बेले राज्यसभाज कॉंग्रेस दे लीडर भ प्रदान मीने ते ओ राज्य सबाद चे लीडर ओफ ओपोजिशन मीने तो अमीद करना बच्चे कि ये कॉंसेप्ट त्या नों चंगीतरा क्लिए हो गया हुगा प्लीज एस कॉंसेप्ट नों चंगीतरा समझेव जे आपका गल करिये लोग सबादी एक पासे है राज्य लीडर ओफ ओपोजिशन एलोपी लीडर कहा जिन दे जन्नू राहूल गंदी ठीक है ते राज्य सबाद चाजो लीडर ओफ हाउस कोण जेपी नड़ा जी कुईज लीडर ओफ ओपोजिशन मलीक अर्जन खाडगे ठीक है तो चार नामा बड़े इंपोर्टेंट अब मेरे लीडर ओफ ओपोजिशन मीने तो किसे नो कोई डाउट रहनी नी चाहिए दी बच्चे नेक्स्ट नेशनल स्क्योर्टी अडवाइजर टु पीम मोस्ट इंपोर्टेंट एड मोस्ट इन्फिलेंशल पोस्ट पच्चे समझन दी कोशिश करे ओ देश्दी सक्योर्टी ना र अतल बेहर इवाज पाई पहली गल जे पेपर चे शब्दा वे कि साठे देश चे नेशनल स्क्योर्टी अडवाइजर दी पोस्ट कदों क्रियेट किती गई तत्य अड़कुल जवाब होना चाहिए दा है जदों साठे देश दे परदान मंतरी कौन सी अतल बेहर इवाज प मन्या जानदा सी कि जेड़ा बंदा फॉरण पॉलसी नूँ बद जानदा है ओ देश दी सुरख्या बारे जादा वदिया सोच सकता है निरिंदर मोदी नी आके एक कामी बंद करता निरिंदर मोदी केंदे मैं एहो जे बंदे नू स्क्योर्टी अडवाइजर लाऊंगा ज फॉरण सर्वीस आले दा बाबू हुंदे है मतलब कोट पेंट पाके दुझ्जे देशां दे अंबैस्टर को मदे है एहो जा बंदा जड़ा IPS होवे पराणे समेदे विच उन्ने कुछ अंडर कवर काम भी किते होन जिन्नू अंदर बार दा पता होवे जिने दुनिया यह होन तो निरंदर मोदी निया के ट्रेंड बदलता आई एफ एस इंडियन फॉरण सर्वीस इस चो नहीं होन साड़े देश दे नेशनल स्क्योर्टी एडवाइजर नो कितों लाया जन्दा है इंडियन पोलिस सर्वीस इस चो IPS आईपीस आईपीस आईपीसर नो निरंद जीत दवाल लू दबारा फिर इंडिया दे NSA to PM अपॉइंट कर लिया गया वट इस NSA to PM नेशनल स्क्योर्टी एडवाइजर टू प्राइवनिस ट्रॉफ इंडिया ठीक है अगली गल बच्चे एक चीज़ होर बहुत इंपॉटेंट है कि नेशनल स्क्योर्टी एडवाइज दुझी गल परदान मंत्री दे पक्के सलाकार हों दे जड़े PM नूँ इंटरनेशनल रिलेशन्स टे सिक्योर्टी मैटर्स टे सला दिन दे एक होर बड़ी इंपॉर्टेंट गल जदो अटलब्यारी वाजपाई जी दे वेले नेशनल स्क्योर्टी एडवाइजर बणान द कंसेप्ट शुरू हो या सी तब बरजेश मिश्रा साथे देश दियो पहले आई एफस ऑफिसर सी गे जिनना नूँ एनस से बनन दा मौका में लिया सी बरजेश मिश्रा नूँ सब तो पहली वर निफ्ट किता गया सी गा ठीक है सो ए तो मैं एक गल बड़ी क्लिक दास्ती फिल हाल दी कड़े दात्रे पदला शीगी कर ए साथे देश दे डिपती एनस से ने जीत दवाल साथे देश दे की ने एनस से दुसों कलियर हो गया बच्चे उमीद कर दा कि चानु हर एक फैक्ट जेड़ा है ना उन नाल नल मिले कि एनस से पोस्ट कदो क्रेट किती गई ए एक डी पावरफुल पीम दे डिरेक्ट अडवाइजर हों देया फूर सेक्यूर्टी मैटर्स नेशनल ते इंटरनेशनल लेवल दे स्क्यूर्टी दे मैटर्स देना दे हों देया नेक्स्ट उस तो बाद वच्चे एक बड़ी इंपॉर्टन पोस्ट है एक जस्ट एक एक सोज करो देश दे देश नों शड़ो तीम दी गल कर लेने चीफ मिनिस्टर साड़े देश स्टेट दे मुख मंतरी होना उनना नों एक गल चंगीतरा पता है कि उनना दा जड़ा सबतो सिनियर मोस्ट आफिसर है गिनने सारे सिवल सर्वेंट्स नों संबना है उननूं कहन है चीफ सेक्टरी की कहन दे है चीफ सेक्टरी पर उसंतों बाद पर बड़ी इंपॉर्टेन्ट गल interns मिलरली इस अप विड़े फैसले लídने हों दे है जो चीफ मिनिस्टर ने आ आ प सैशले लेने ति चीफ मिनिस्टर कहन दे कीश प्रती मानदार होना चाहिए ए प्रिंसिपल सेक्टरी प्रदाननितरी प्रती नांधार होंदा है प्रिंसिपल सेक्टरी दा मतलब होंदा है मुक्सकत्र टुपीम जे स्टेटल से विच्छा ते प्रिंसीपल सेक्टरी टू सीयम ओ सीयम नूँ अडवाइज कर दा है कि सीयम साब थोड़े अफसर सही कम कर रहे है ओधी वफादारी अपने बॉस दे खला वास्ते हुं दी है तो प्रिंसीपल अडवाइजर जे कोई में नूँ पुछे कि सर पंजाब दे व जादा नेड़े को न प्रिंसीपल सेक्टरी मेरी गार समझेगे न सिमीलरली जादा तर केसिस्ट की होंदा है एक प्रिंसीपल सेक्टरी दा अडवाइज अडवाइज पॉलिटीशन मतलब बड़े प्राने पॉलिटीशन एक रटाएड आईएज आईयस ऑफिसर नू रख देश दे प्रदान मंतरी निरिंदर मोधी ने की किता जदो 2014 चाहे उन्हा ने एक रटाइड ऑफिसर सी गे रटाइड आई एस ऑफिसर उन्हा नू अपने नाल अपना प्रिंसीपल सेक्टरी लाया तेहरा नीदी गाल पता किया उदों तो लेके होन तक उही इन्हा दे प्रि पीके मिश्रा नू दबारा फेर पीम दा प्रिंसीपल सेक्टरी अपॉइंट कर लिया गया है ए याद एक बड़ी इंपोर्टेंट गाल ला ए शिवल सर्वेंट्स दे हैड नहीं हुंदे सेंटर दे वेच भी एक चीफ सेक्टरी हुंदा है जेडा सारे सेक्टरी दी निग प्रिंसीपल सेक्टरी की केंदे है एक किसे भी रटाइड ऑफिसर नू भी लाया जा सकता है तो ए और्डर ऑफ प्रिसीडेंस दे वेच बहुत उच्छे दर्जेते हो दिया सत्वे नंबर दी पूजीशन हा एक गल याद रख्यों पीमो नू ए साम देया पीमो दा मतलब प्राइम मिनिस्टर अफिस तो मैं तानो एक गल हो बचे छोटे-छोटे सवाल निकलन गए एंदे पीम मनू ओरिजिनल किया जाना सी प्राइम मिनिस्टर सेक्ट्री एडट 1907 तो बाद होदा नाम बदल के की रख्या गया मरारजी दे सही दे वेले पीमो प्राइम तो जड़ी principal secretary दी post सी गी, ए इंडरा गांधी दे वेले create किती गई है, ठीक है, के दे वेले? इंडरा गांधी दे वेले principal secretary दी post जड़ी आओ create होई है, उस तो पहला है इंनी सी, दसो किसे नो को doubt है देच, clear next, उस तो बाद अगला अपने को ला गया, Sid B, बच्चे most important, एना नेना किनोमिक्स पड़ दे ओ स्वाथ प्रकार देंक हुंदे जिमें एक तो हुंदे एक ता हुंदे एक मर्षेयल बेंक एक उंदे डवेलपमेंटल बैंक हुंदे इनन न फडा खास कम आए डवेलफमेंटल का आम लोग कांव जिंदें हाँ ए जिमें हुन स्पोज करो साड़े देश चे के सिड़भी है सिड़भी दी फुलफों बोलदा मैं समाल इंडस्ट्रियल डेवल्पमेंट बैंक ओफ इंडिया साड़े देश ते बेच जड़े छोटे अधियोग ने न जिनननों सीखने है MSME सेक्टर माइक्रो समाल एंड मीडियम स्केल इंडस्ट्रीज लगू छोटे ते दर्मियान ने अधियोग अड़ा खेतरा जड़ा बच्चे उद्च बहुत सारी इंडस्ट्री नों स्पोर्ट दी लोड़ा जिमें हुन एक एक ग्जांपल देना सोज करो तुसी ना कदी किसे मेला बग सानु सिडबी ने लोण दिता सानु ए असल दे वेचे सिडबी समाल इंडस्ट्री नों डेवेलप करन वास्ते पार्त सरकार दवारा बनाई गई एक अजंसी सी 1990 एंड 1990 च बनाई गई ए बैंक लखनव एधा हेड़कवाटर इन्नू एमे नी बनाया गया इन्नू बड़ी ताक्तवर तरीके नल बनाया गया इन्नू बच्चे पार्लीमेंट दे एक्ट नल बनाया गया ठीका आज ये साथे देश चोटे चोटे अधियोग उना वास्ते सस्ते लोन इंट्रस्ट फ्री लोन जहां कट इंट्रस्ट ते लोन जहां सरकार दियां स्कीमा जेडियां हो द अगली गल ए साधे देश दी केड़ी मिनिस्ट्री देंड रहोंदा है? मिनिस्ट्री और फाइनस देंड थे है लखना हूँँ, बच्चे सिड़ी इस बेज देन, एह हो जे सवाल पेपर चाओँदे या, इस इड़ी गदो बने या एए पेपर चाओँदा है, कि सिड़ी एक स्टेचुटरी बॉडी है? स्टेचुटरी बॉडी दा मतलब की ये संस था कि ये बॉडी बाई एक्ट बनी यां बाई लॉव बनी यां येस ये लॉव नल बनी यां 1990 जिस करके इस टैचुटरी बॉडी है नेक्स्ट उस्तो बाद आ गया बच्चे CBDT CBDT दे नमे चेर्मेन जिड़े या ओ बनाया गया है रवी अगरवाल नूँ उन सब तो इंपोर्टन गल बच्चे मैं तानो एक गल दसी सी कि साड़े देश चेक मिनिस्ट्री ओस मिनिस्ट्री दा की नामा फाइनास मिनिस्ट्री मैं दस्तिया सी कि फाइनास मिनिस्ट्री चे एक डपार्टमेंट जेदा काम मा कला पैसे कठे करके लेके होना ओस फाइनास मिनिस्ट्री दे डपार्टमेंट दा की नामा रेविन्यू डेपार्टमेंट की नामा रेविन्यू डेपार्टमेंट जेड़ा है ओध कई तरीके नाल उधेच एक दफ्तर दा नामा CBDT Central Board of Direct Tax दा मतलब परसनल इंकम टेक्स कॉर्परेट टेक्स कठे करना एक हुंदा है CBIC Central Board of इंडिरेक्ट टेक्स CBIT इंडिरेक्ट टेक्स दा मतलब जी एस्टी कठा करना ए जेड़े दो में डेपार्टमेंट ए रेविन्यू डेपार्टमेंट दे अंडर होंदे है ठीक है ए दे चेर्मेन अड़ होंगे CBIT दे चेर्मेन अड़ होंगे एकगल याद रख्यो Finance Ministry दा ओर जेड़ा केवल पैसे कमा के लेके होंदा है बच्चि ओस डेपार्टमेंट दा नाम हा Department of Revenue जेड़े डेपार्टमेंट दा कमा खर्चे करना के बही लोग का दिया तनकाहाँ देनिया स्टेट ता नूं पैसे देने आ करना ओ करना करना खर्चे न लग ओस डेपार्टमेंट बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट स्वाला साड़े देश दा बजट थे एकनॉमिक सर्वे एबना उन दा कमा डपार्टमेंट ओफ एकनॉमिक अफेर्स दा मोस्ट इंपॉर्टेंट तीजा डपार्टमेंट हो गया चौथा डपार्टमेंट साड़े देश देश दे विच ना फाइनांस मिनिस्ट्री की स्कीमा चलाओ दी है जनतन योजना जहां होर भी बढ़िया स्कीमा ने जी में स्कुन्या समरिद्धी योजना मुद्रा योजना ग्रीबानू पैसे देन वास्ते हैं बहुत तरीके दिया स्कीमा साड़े देश चल दियां पैसे नाल वो सार्य चलाओ देपार्टमेंट ओफ फाइनांशल सर्वीशिज भरी गाल समझ गे साड़े देश दे विच्छ जिन्या तगड़िया तगड़िया सरकारी कंपणिया indian oil corporation, hindustan petroleum, steel authority of india यह ओधियां department of heavy industries यह भी पैसा कम ओधियां इस करके department of heavy industries भी ministry of finance देंडर heavy industries नहीं department of public enterprises public industries कहलो जहां public enterprises कहलो सारी यह वड़ियां वड़ियां फरमा एसे department देंडर उने एकगा लहूर बच्छे स्पोज करो कई वरी पता की हुंता है मानलो साथी कोई बहुत बढ़ी इंडस्ट्री है हिंदोस्तान पट्रोलियम ही है सरकार नू लग गया जा रहे दे दो परसेंट शेर वेच दो उधे वास्ते सरकार की करूगी उस कंपनी दी जो ऐसेट कमाई यह उन्हों मैनेज करूगी उन्हों कहन अगरिक देपार्टमेंट अदर्पुलिक एसेट मनेजमेंट जां लोका देता न दी निग्रानी करनें वास्ते देपार्टमेंट जिड़ा की कर था है हिदा कंपनेज की नथे डिपार्तमेंट अफिनेजेश्टुलां नू перв markings विचनिया वेचदू ठकार नू लगया सध स दो प्रसेंट शेर वेच दो, फुलानी कंपनी दे 4 प्रसेंट शेर खरीद के इन्वेस्टमेंट कर दो, तोस देपार्टमेंट दा नामा Department of Investment and Public Asset Management, जा देखोनों पुछिया जानवाला बच्चे सब्तों पहला सवाल, Finance Ministry ज किन्ने देपार्टमेंट आ? शे, Department of Economic Affairs, जेदा कामा बजट ते Economic सर्वे बनोना, Department of Revenue, जेदा कामा पैसे कथे करना, Department of Expenditure, खर्चे करना, Department of Financial Services, जडियां स्कीमा ओच लौनियां, Department of Public Enterprises, साड़े देश्दियां वड़ियां वड़ियां जडियां इंड़ियां इंड़ियां जडियां इंड़ियां इंड़ करना है, Finance Ministry जेंडर किने डपार्टमेंट होगे बच्चे, जेता नुको ये पुच्छे न, शे डपार्टमेंट स्चो, एडिकेड़ डपार्टमेंट देंड़ियां इंड़ियां कारदा दसो बच्चे, Department of Revenue, आगया न स्वाल, जस्तो CBDT, Central Board of Direct Tax, Central Board of Direct Tax, केड़ियां डपा जोटे मंतरी ने ओपंकर चौधरी ने, उननों कमांगे, Minister of State, जे पेपरच पुच्छे कि साधे देश दे पहले, Finance Minister कौन सी गे, ता ओधा नामा, रमास्वामी शेटी, साधे देश दे पहले, Finance Minister सी, क्रंट फाइनास मिनिस्टर ने निर्मला सी था, रमन, ते मिनु लाग द पंजे डपार्टम, शे डपार्टमेंट, ते उनना डपार्टमेंटा, Finance Ministry है, बच्चे बड़ी इंपोर्टेंट, तो मैं अपने वह लोग कोशिश किती है, कि ते अनु चंगी तरह दे, करेंट फेर्स कलीर करादा, नेक्स्ट, लोग बच्चे, अगली एक बड़ी इंपो हो गया, अमेरीका हो गया, ए जी सेवन देश ना पहला बड़े एटिट्यूट चोंदे सी, होया एदना 1971 चेक लड़ाई लगी, 71 और 72 जित्थे आज लगी या, अर्बदे लाकेच, इसराइल चोही फिलिस्तीन दा रोला युदो चाल रहा सी गा, उस्तो बाद दुनिया च स्टेल में हो गया मेंगा, इनना नों हत्था पैरादी पैगी, क्योंकि इनना दे देश दी इंडस्ट्री मुद्धे मूं होन दख भी, फिर इनना नों समझाया के कल्ले एकना सानू ग्रुप क्रिडेट करना चाहिए जड़ा आपस्च अमीर देश एक तो जिनल जिनल कोई फैदा नहीं, दुनिया दे वेच ना जिड़ा पैसा है, ओ बड़ा पैसा गल्त कमा च वरते आ जा रहे है, करप्शंच वरते आ जा रहे है, ओ जड़ा ब्लैक मनी है ना दुनिया दे सारे देशां दी प्रॉब्लम हा, मानलो अमीर देश कर ले की कर लानेंगे, अमीर देशां दे, अमीर लोक अपने देशां चो पैसा कड़ के ले ओन, जिक किसे एहो जे देश जित्थे कोई कनून में वस्था नी, ओथे रख देन, तां असी की कर लांगे, क्यो ना अपा इस तरीके दियां चीज़ा नू कब करिये, अपा एक एहो जी संस्था बनाई जिड़ी इस तरीके दियां हरकता नू रोक सके, दुनिया दे जी सेवन अमीर कंट्रीज दी 1989 दे विच पैरीस्ट मीटिंग होई, ओथे बैठ के एक और्गनेजेशन बनी, Financial Action Task Force, तांके दुनिया दे विच जिड़ी या, इल्लीगल तरीके नाल पैसे नी मूमेट हुन दी एस पैसे नाल हथियार क्रीद दे जा रहे है, टेर्रिजम प्रमोट हो रहे है, एदे नाल गैंग्स्टर बन रहे है, गैंग्स्टर जनू बच्चे इंगलिस्ट कह दिया, Organized Crime, अंगठत अपराद, फेर इन ना ने या, दो फेक्टर जड़े मैं बाद ची दस्या, इननू म च्पावांगे, फिर भी ना मन्या, फिर ब्लैक लिस्ट, ब्लैक लिस्ट च्पाउनदा मतलब उस देशनल, बाकी सारे देश अपना वपारक रिलेशन, ट्रेड रिलेशन्स बंद कर देनगे, FATF बड़ी मजबूत और्गनाइजेशन हा, आज जे एनी को खबरां चाहा कि जे तुसी एदे बारे पेपर च नहीं पढ़के जन दे तैडे सवाल गल तो होन दे चांस जा दे है, उन तुसी कोगे सर सानू पता लाग गया कि FATF नो G7 अमीर देश्यान दा एक ग्रूप क्या जा सकता, उनना दी एक टास्क फोर्स हा, जेडी दुनिया ची करप्शन, ट FATF दे, पहली गले क्लियर होगी, एदा जस्ट करंट फेरा, एक अपॉइंटमेंट हा, पर मैं इस्तों भी बच्चे नेक्स्ट स्टेप ते जाना चौना, के FATF जड़िया, एनू G7 कंट्रीज ने 1989 च बनाया सी पहली गल, एदा हैड़कोर्टर है गाए, पैरीस्ट, दू पर ते डी गलते हाँ जाना, वोट नहीं पाऊगी, फिर होडी होडी इंडिया नू एदा फाइनल मेंबर बना लया गया, ता इंडिया दो यार दास्तों, एदा फुल मेंबर बनेया होया है, इंडिया इज अ मेंबर ओफ FATF, ते बच्चे एक गल होर याद रख्यो, FATF दो परकारणिया लिस्ट ने, एक ब्लैक लिस्ट, एक ग्रे लिस्ट, ब्लैक लिस्ट दा मतलब जुनिया दे ओ देश, जिमें इरान ते नौर्थ कोरिया, इनन नू ब्लैक लिस्ट च रख्या गया, ए मन्नेया जान दा है कि इनन दा पैसा जड़ा है, ओ नूकलिर वेपन गल्थ एक्टिविटीस च इन वॉल्ड, ग्रे लिस्ट च ओ देश जिनना ते शक्का, पाकिस्तान कई बार FATF धी ग्रे लिस्ट च चा गया, कई वरी बार निकल गया, कदे भी तुसी आज तो बाद करण फेर सुनोंगे न, के पाकिस्तान दो दुभारा ग्रे लिस्ट च बाद दिता गया पाकिस्तान ग्रे लिस्ट जो कड दिता गया होन तुसी कदे टेंशन आ लेओ कि वट इस FATF बच्चे FATF बेसीकली एक सारे देशा दी आपस चेक और्गनाइजेशन आ जिसदा बेसीकली मकसद बता की है पहला था एदा मकसद सी सिर्फ मनी लॉंडरिंग नू रुकना पर होन कला मनी लॉंडरिंग एदे अजन्डेश निगा दो चीज़ा हो रागी है और्गनाइजड क्राइम गैंस्टर्स नू जड़ा पैसा जान दा है तो भी रोकिया जावे ते टेरर फंडिंग अप्त बादनों जड़ा पैसा जा रहे है उन्नों भी रोकिया जावे तो बच्चे FATF समझागी तो कदे भी FATF वरी और्गनाइजेशन आगी तो कदे भी नॉन सीडियस नहीं लेना बड़ी इंपोर्टेंट है अगली और्ग चे दा जिकर है गाए ता एक्जेक्ट ली बच्चे Constitution दा पार्ट 14 केड़ा पार्टा चौद माँ पार्ट Constitution दा ओधे अंदर आटी कला 315 तो लेके 303 तक ओधे तहते UPSC दा जिकर होंदा है UPSC चेर परसन होंदा है ते मेंबर होंदे है ता प्रिती सुधान एना नू रीसे सीदे चेर परसन दे तौर ते निक्त किता गया क्योंके मनोज सुन्नी पिछे जे कॉंट्रोवर्सी होगी सी गी एक दो आईएस ओफिसर्स दा गडबड होगी सी उस्तों बाद मनोज सुन्नी ने अपनी नैतिकता दे दा आरते प्रेजिडेंट ओफ इंडिया नू रजाइ प्लस अदर्वाइज इना नूश पैंट साल तक दी उमर ली चुणे आ जानता है जाँ पैंट साल जाँ शे इयर ऑफ टनियोर मन लो कि से दी नुक्ती ही बच्चे पचबंजा साल दी उमर चोगी 55 प्लस 6 किना हो गया 61 तक रहुगा जे दी अपॉइंटमेंट 63 दी उमर च जो उनना दोमा दे विच्चों पहला हो गया ओ एजी नुक्ती दी कंडीशन रहुगी दसो बच्चे क्लियर हो गया UPSC दे चेर परसन एंड सब कोश आपाई दे कवर कर लिया नेक्स्ट देश दे परदानमंतरी दे तौर ते निरिंदर मुदी ने ओथ एडमिस्टर किती ह ठीक है बच्चे एदे चो सबतों इंपॉटन गाल है Constitution दा Article 74 की कहनदा है There shall be Council of Ministers headed by PM देश दा एक परदानमंतर एक देश चे कांसल होगी बच्चे बहुत बच्चे कनफ्यूज होंदे चे मैंक फेक्ट क्लियर करदा है सड़े देश चे के शब्द वरतिया जानदा है Council of Ministers मंत्री प्रीशद एदेच जड़े सबतों टॉप लेवल दे मंत्री होंदे नो की किया जानदा है Cabinet Ministers तुझ्जे नंबर दे मंत्रिया नो की किया जानदा है Minister of State तीसरे लेवल दे मंत्रिया नो की किया जानदा है 50 Ministers एक एक गजांपल देना Finance Ministry जबच्चे किने डपार्टम कि ये मानन λो किसे मिनिस्टर नो मानन लो कोई मिनिस्टर ठीक है किसे मिनिस्टर नो अपानुं पताया है कि साठे देश दे विच्चे 5 ती इपार्टमेंट ने किने डपार्टमेंट रफी अंन्ना चुँँ 7 8 Department important department भूब ऑन्हा इंक्ड इंपोर्टनट department कई सबस्क्रेबू स्बस्क्रोर मटेरी क्यीत कब तो मैंस्कोम कें मैं जरी सबस्क्राइबादें। मिनिस्टर काकर स्बस्क्राइब करेंmer सब्सक्राइब mathaill मैं मिनेच्ट्ब भडीом नंद चार्ज, उन तीसरे नमبر ते आजो, एक बहुत वटी मिनिस्ट्री च शे देपार्टमेंट हा, उन्ना चो छे आ cinemat पार्टमेंट ता कैबिनेट मिनिस्ट्र नों मिला गे जा पंज, एक डपार्टमेंट इंडिपेंड टॉरते किसे होर मिनिस्ट्र नों दे ता, उननूं वड़े मिनिस्टर दा काम बहुत ज़्यादा है उधे चेले दे तौर ते किसे नो डिप्टी छोटा मंत्री लाता फिरो मिनिस्टर आफ स्टेट नहीं है फिरो किया डिप्टी मिनिस्टर तो तेन प्रकार दे मिनिस्टर केड़े केड़े कैबिनेट मिनिस्टर मिनिस्टर मिन इना तो भी उप्पर कौन होंदा है प्राइम मिनिस्टर एक अल क्लियर होगी जे असी बच्चे परदान मंत्रियां दी गाल करिये साधे देश दे पहले पीम कौन सी पंडित जोहरलाल नैरू दूसरी कल फस्ट नौन कॉंग्रेस प्राइम मिनिस्टर एक अल क्लियर होगी जे परदान मंत्री कौन सी कौन फेस्ट लोगसबा पहले प्राइम मंत्री जिनना अपनी लोगसबा दा कार्जकाल लोगसबा भी अपने ओदेच नहीं देखिए उदा की मतलब यह एदा मतलब यह दा मतलब यह नीकि लोगसबा देकरी दर्शन नी करकिया यह कि दा मतलब है है कि ओ पर्दान मंत्री बन गया गॉर करेो ओ पर्दान मंत्री बन गया पर जदो लोगसबा जौनफिडेंस प्रूव करना सी उस तो पहले इू सरकार घेग दिती गई ओ सीँगे चौदरी चरंसेंग, की नाम सीगा, चौदरी चरंसेंग वाद फ़स्ट प्राइमिनिस्ट्र आफ इंडिया हुँ नेवर फेजड लोकसभा, अगली गल वाद दी फर्स्ट प्राइमनिस्टर ऑनिटिया हु डाइड़ इन ऐन ऑफ़िस पारत देओ पहले प्रदान मंत्री जिनना दी अपने कारज काल दे दुरान मौथ हो यू दक्स्तो कौन सी पहले वुमेन प्राइमिनिस्टर कौन? इंद्रा गांदी. जेसदे नो प्रदान मंत्री बनी सी 24 जनवरी 1966 नूँ असी नेशनल गर्ल चाल्डडे मनोने है. साड़े देश दो पहला प्रदान मंत्री जेडा लोकसबा चोनी राजसबा वलो प्राइमिनिस्टर बने आ सी ओ कौन? इंद्रा गांदी. पहले वार कौन बने आ सी? जोदो 1966 इंद्रा गांदी प्रदान मंत्री बनी ना पहले वार ओ लोकसबा दी मेंबर ने सी ओ केड़े हाउस दे मेंबर सी गे? राज्यसबा दे मेंबर. अगली इंपोर्टन गल, बचे साढ़े देश देओ, ओ प्रदान मंत्री जेड़े एक वार्च सब थोड़े समय वास्ते प्रदान मंत्री रहे है, सब थोड़े समय वास्ते एक वार्च अटलब्यारी वाजपाई, सिर्फ तेरा दिन प्रदान मंत्री रहे है, ठीका? फोन तुसी आप दसो इस तो वद फैक्ट मैं ता नो की दसा पीम्स दे ठीका जदो एक सलाइड थोड़े हाथ चाहोगी तुसी दबारा इस लेक्चर नो ला रहे हो वोगे तब अच्छे तोड़ी कोशिश पता की रहोगी तुसी वद तो वद फैक्ट सनाल नोट करो देखो जे तुसी फैक्ट नोट नहीं न करोगे ता मेरे ही सावनल फेरता है गल बड़ी क्लियर होगी कि या सलाइड चको एमेरिया सलाइड में बना होगा तुसी जिनने मरजी लेक्चर लाई जाओ ठीका पर उदा फिर ओ फैदा नहीं होना जिड़ा मैं प्रैक्टिकली जिस इंपोर्टन फैक्ट्स दास रहा पहला मैं देखो एक गला क्रीन ते देख्या कि एक करेंट फेर आ गया तक क्योंना पहला पहला पोदे न रेलेटेड कुछ इंपोर्टन डिस्ट पॉइंट्स जिड़े मिन्नू परसनली लग देया कि डिसकस कर लेने चाहिए देया वह आ आड़ी आर्मी च जो सब्तो हाइस्ट रेंक आफिसर है ना फिल हाल दी कड़ी जिस दिन आपाई लेक्चर ला रहे हैं बच्चे उधे मोड़े ते चार स्टार हुंदे या उनू केंदे फोर स्टार आफिसर ठीक है एंड ओ हुंदा कौन जे करो आर्मी चा ते उनू क्या चिफ और ते चिफ अफ आर्मी स्टाफ जे को रो नेवी चववा त hardest आणू क्या जो ऑफ नेवल स्टाफ जे करो आएड प्धोर्स च्ववा ड़ेक्टी ये जगह दे काउन ओ आगे आ नधिए स्टार ओफिसर नोनगे फोर स्टार के फाई रिस अरमी उतार मैं दुचाहो कि जे आर्मी चीफ दास्तिया ता नेवल चीफ ने दिनेश्त्र पाठी तीसरी गल एर चीफ कौन ने वीके चौधरी विवेक राम चौधरी ये भी गल क्लियर होगी ए फोर स्टार आफिसर दने साड़े इंपॉर्टेंट गल बच्चे देच की ये ता गल क्लियर होगी जोदो ना साड़े देश्ट अथी अजाद होए है 1947 उस तेम साड़े देश्ट जड़े आर्मी ओफिसर सी ओ ब्रिटिश सी गे उना दा नाम सी जनरल फ्रेंकी स्रॉय बुचर एड 1949 दाओ साल सीगा जोदो पहली वार एक ब्रिटिश ओफिसर तो चार्ज एक इंडियन ओफिसर दे हाथ चाया ते जिस इंडियन ओफिसर दे हाथ चो चार जाया सीगा ओ नाम सी के अम करियपपा 15 जन पंदरा जनवरी 1949 नूँ उच साड़े हाथ चाया इस दिन उसी उस दिन आर्मी डेमन होने हाथ 15 जनवरी नूँ विकाज पहली वार किसे इंडियन दे हर्थ ओस वेड़े एनू चीफ ओफ आर्मी स्टाफ नहीं सी किया जानदा तो ओसी करोगे सार उधों नेवी डी ओधों आर्मी डी इहमियत जादी सी क्योंकि अगली इंपोर्टन गल केम क्रियपपा ओस्वेले की चीफ ओफ आर्मी स्टाफ बने नई ओ बने सी कमांडरीन चीफ क्योंकि ओस्वेले साड़े हाइस्ट ओफिसर दे रैंक वास्ते जड़ा खब्द यूज किता जांदा सी हो कही सी गापला कमांडरीन चीफ लौजी इवी गाल अपनों क्लियर होगी केम क्रियपपा साड़े बड़े इंपोर्टेंट होगे 1972 च एक को होर ओफिसर साड़ा बड़ा मशूर होया सैम मानिक्षा की नाम थीगा सैम मानिक्षा जिनना ने 1971 पाकिस्तान देना लड़ाई जिता ही है उस्तो बाद इंडियन गॉवर्मेंट ने सोच या कि जेड़े ओफिसर ने बहुत अच्छा काम साड़े वास्ते किता है इनना वास्ते एक ओद्धा क्रियेट किता जावे फिल्ड मार्शल किता जावे फिल्ड मार्शल इनना नूँ फाइव स्टार रेंक दा ओफिसर बना देता जावे पहली गलती की होई सरकार कुल केम कर्यप्पा नू बाद च बना या गया ते सैम मानिक्षा नू पहलना बना देता गया मतलब दिखो एक बन्दा फोटी नाइन दा एक बन्दा सैवन्टी वान च होंद च तो उसे लाइन ची बना दो न तो साड़े देश दे पहले फिल्ड मार्शल कौन बने थैम मानिक्षा फाइव स्टार ओफिसर फिर उस तो बाद कौन बने एम करेप फिर एदो मेदा बने आर्मी चो नेवी चो आज़ता कोई नी बने आ एक बने आ एर फोर्स चो उननो केंदे आ एर मार्शल अरजन सिंग अना नो जिनना नो फाइव स्कार ओफिसर दा रैंक देता ए ता उमर उना को ड्रोगा सारी उमरो वर्दी पास अगदे सारी उमरो ओफिसर रहन गे फिर उसतो बाद पार आर्त सरकार नो लगया कि नहीं यारे जचीनी गल ए ओधा इंग खत्म कर दो फिर उसतो बाद ओधा नहीं खत्म किता जदो एक्तिने लोक दुनिया दो चलेगे, उस तो बाद उनु więc फीलड मार्शल जा एर मार्शल दा रैंक ही किसी नो नहीं दटा गया जितक नहीं समझाए गल तो तेनी बंदे है जिनना उनों फील्ड मार्शल जा एर मार्शल जाने के फाइव स्टार रेंक दा ओफिसर दा ओधा दिता पाकिस्तान देना लेका कनफ्लिक्ट चलेगी सी कार गिल्ड उधो साथ लोड पर यह तिनने ऑफ टाइप दिया है जड़िया मिल्ट्री तिनने सेक्शन है इन अच कॉडिनेशन भी बड़ी कमी है इस करके एक उधो में एक पोस्ट करेट किती गई चीफ अफ डिफेंस स्टा उधों किसे ने क्या कि फिर फाइव स्टार रेंक ओफिसर क्रेट कर ला तो सीथा भई इन गलती कर रहे हो केंदे नहीं एतिनने सेक्शन दे विच कॉडिनेशन जरूर करूगा पर यह फिल्ड मार्शल वरगा ओदा नहीं होगा यह वी फोर स्टार ओफिसर ही होगा तो सब उस्तों पहला असी यो रेंक दिता विपन रावत नूं किनू दिता विपन रावत नूं जदो असी पहली वार चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ बनाया जदो अनफॉर्चनेटली ओना दी एक जहाज एकसीडेंड दे विच जान चलेगी फिर उस्तों बाद असी ए ओदा किना अनिल चोहान नूं तो बच्चे एक गाल बड़ी कलियर जे कोई मिन्नू आज दी कडीच पुछे आज साथे आर्मी चीफ कौन ने उपिंदर द्रिवेदी आज साथे चीफ ओफ नेवल स्टाफ कौन ने दिनेश तरपाथी आज साथे एयर स्टाफ कौन ने विवेक राम च चीफ कौन सी जिनना ने जनरल बुच्चर तो ओधा इंडियन तक ट्रांसफर करवाया सी 15 जनवरी 1949 नो ना दा की नाम सी गा एम करियपा साथे पहले फिल्ड मार्शल कौन सी गे सैम मानिक्षा उमीद करता बच्चे होन तुसी ये कदे भी नी पुलोगे जे पुलोगे ता पार्त सरकार दे करंट फेर्ज दा सब तो गड़ा सोर्स पता की या पी आईबी पार्त दी सरकारी प्रेस उनु कहन देया अपना प्रेस इंफर्मेशन ब्यूरो पी आईबी सरकारी प्रेस सा बचे पार्त दी सरकार ने स्पोज करो कोई भी गल होई असी नहीं कहन देया प और कोई बहुत वड़ी इंपोर्टन नीज नहींगी ठीक है नेक्स्ट उस्तो बाद अपने को ला गया बच्चे सैट पहली गल उन्हें समझो की वट इस सैटे सैट की है ठीक है ठीक है अपा इन्हों तकरीबन 15 मिट दी अपनी कलास इन्हों हो रखांगे ठीक है कोई जायो यह किसे ने भी जानायों क्लास जा सकता कोई इश्यू अली घर लिए ठीक है हंजी अच्छे नेक्स उसको बाद अग्ये अपने को ला गया पहलना मैं तो नुसम्जावां बच्छे स्क्योर्टी एपिलेट ट्रिब्यूनल हुंदी की है बच्छे समझो किसे नों पत पैसे दी इन्वेस्टमेंट नों लेके 1988 च उनुपहली बार मैसूस होया कि शेर मार्किट च हो रहिया इर्रेगुलरीटी जो गडबडिया हो रहिया ने इनन नों खतम करन दी लोड़ा चियर मार्किट च हो रहिया गडबडिया नों खतम करन वासते एक कॉंसेप्ट उन्हों इंट्रड्यूस केता गया शेर मार्किट देविच किसे नों कोई डाउट है देच पर पता लग गया कि एदे मगर कोई लॉग नहीं है गा उन्हों केंदे सेबी एक्ट इट मींज सेबी बनी कदों बचे 1988 दे विच सेबी स्टेचुटरी कदों होई जाके 92 दे विच पहला फर्क समझा गया कि 88 चे का और्गनाइजेशन बन दिया ते 92 दे विचो की बन जन दिया Statutory हो जन दिया बुंबई चे दा Headquarter उन स्पोस करो शेर मार्किट दे विच किसे देख लाफ इना ने कोई एक्शन ले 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 कि सभी ने उन्हों कोई सजा लाती सभी दी सजा जेड़ी आ ओबाच चल अगला बंदा केंदा जी मैं आता कोट केस करूँगा सभी ने मिरनन तक का किता है उन जेडा मैटर सभी दा सीगा ओबाच हाई कोटन चल जान दा कोटन दे हूर काम बहुत तो एक नमा कंसेप्ट आया केड़ा कंसेप्ट आया बचे ट्रिब्यूनल is a type of court with experts ट्रिब्यूनल एक प्रकार दिया दाल्त हों दिया जेदेच न अक्सपर्ट बंदे भी बैठे हों दिया तो जे कोई मिन्नों पुछे कि सर सक्योर्टी एपिलेट ट्रिब्यूनल दा मतलब किया मैं उमीद करदा कि ये गल सारे नों समझागी होगी फोन त्यानों एस गल नों समझेंच कोई दिक्कत नहीं हो नी बच्चे दनेश कमार ए रेटाइड जस्टिस ने सड़े उन्ना नों स्क्योर्टी एपिलेट ट्रिब्यूनल दा चार साल वास्ते चेर्में न उक्त कर लिया गए है तो जे कोई मिन्नों कवे के स्क्योर्टी एपिलेट ट्रिब्यूनल की है एवी 92 पनी सी जदो सेब्भी बनी है जेस बंदे नू सेब्भी चो इंसाफ नहीं मिलता वो सेब्भी दी अदाल्त ची जा सागता है ते सेब्भी दी अदाल्त दा नाम है सेब्भी की है साड़े देश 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 चे वाच डौग है वाच डौग दा मतलब निगा रखनी के दे थे शेयर मार्केट थे सो मैं जे कोई कवे कि सर सेब्भी बारे पता लाग गया सेब्भी दी अदाल्त बारे पता लाग गया एवी अपनों क्लियर हो गया बचे नेक्स्ट उस तो बाद अगला करंट फेर ससी ससी दे नमेचेर परसनर केश रंजन जड़े या उन्हां न नामा स्टाफ सेलेक्शन कमिशन कोई बहुत इंपोर्टन नी नेक्स्ट अगली बच्चे अजनसी आगी अपने कुल ना फेड देखो तुसी सुनेया होना के किसान ना दी दा चोन ना जड़ा है उम अंडियां च रोल रहे है असल च जेडियां अगे अजनसीयां काम कर दि दिया दी होया कि FCI ने जेडियां स्टेटा नो अनाज दी लोड़ा उना नो ट्रांसफर करना होंदा अना आज प्रॉपर तरीके ना लो हो नी सके है FCI दे गडाउंज खाली नी हो सके इस करके किते ना किते क्राइसी जाया है साड़े देश दे बिच जिमें FCI एक अजनसी पहली गल ना फेड खबरांच के हुआ पहला त्या पए समझ लिए के जिथा अहीर नूँ एदे चेर परसन निफ्त कर लिया गया है नेशनल एग्रीकल्चरल कॉपरेटिव मार्किंग फैडरेशन 1958 दे बनी सी एड बच्छे एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री दे अंडर कम कर दी है तुसी कहोगे यह वी की कर दी है FCI वांग प्रक्योर्मेंट कर दी है प्रक्योर्मेंट मतलब स्टोरेज दा कम कर दी है केड़ी ओदे नार सबंदत एक और्गनेजेशन आ की ना मैदा ना फेड किसे नों को डाउट रहनी नी चाही दिये देच ठीक हां एक कल होड मैं एक चीज बच्चे देच गल्त दास गया कि यह एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री देंडर कम कर दी है नहीं एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री अंडर केड़ी मिनिस्ट्री देंडर मिनिस्ट्री ओफ कमर्स तुसी सोच के देखो सारी स्टोरेज एग्रीकल्चर प्रडक्स दी है पर केड़ी मिनिस्ट्री देक अंडर का मगर दी है मिनिस्ट्री ओफ कमर्स क्योंकि सानु पता है कि साड़े जड़े अग्रीकल्चर प् यार खापतना अर्लेट्टर आसी कंज्यूम कर देयां समान जड़ा अपना जड़ा समान बेखदा ना ओं कंज्यूमर फेर्स दे अंडर होगी जहां सानु हमें लगदा कि अगरी कल्चर दे अंडर होगी पर बड़ी इंट्रस्टिंग अला ना फेड वर्क्स अंडर इंडर काम कर दिया बहुत इंपोर्टेंट है नेक्स्ट उस्तो बाद अगे बच्चे आगी इफको या डेचो जेडे लोग का खेती बाड़ी ना सबंदर था उननों एक काल पता होगी कि पहला यूरी है दे वड़े वड़े गट्टे पैकेट्स हों दे सी फिर इफको एक प्लंडर साबत होया जो यूरिया काम कर दा सी जो असी खाद काम कर दिया उननों यूरिया उनना अच्छा वर्क नहीं कर सके तो जे कोई बिन्नों कवे कि यार इफको सुने आ खबरान सी साड़े जेडे खाद दे पैकेट साड़े करा चाओं दे है ना उनना पैकेट दे उ तो इफको एक कॉपरेटिव सुसाइटी है जेड़ी नेशनल लेवल ते फर्टेलाइजर्स बना उननों दा कम कर दिया तो इफको दे भी नमे चेर्मेन जेड़े अपॉइंट होए है ए क्यों होए है बच्चे जदो नमी सरकार बन दी है ना ता जी में स्टेट लेवल ते खबरांच आगी इंडिया दी बहुत वड़ी कॉपरेटिव सुसाइटी है जेड़ी एस टैम बहुत वड़ी पदर ते फर्टेलाइजर्स दा नर्मान कर रही है कोई पुछे खबरांच के होगा पिछे जे एना ने लिक्विड यूरिया नैनो यूरिया अर्लीज किता सी विच पर वो काम जाब नहीं हो सका है लिक्विड फॉर्म दे विच नेक्स्ट उस्तो बाद आगे यूनिसेफ दे अम्बैस्टर दे तोर ते शायद क्रीना कपूर नो निफ्ट किता गया है गाल बच्चे यह नहीं कि क्रीना कपूर दी अपॉइंटमेंट होई है गाल ले बच्चे भी इस करके बणाई कि सी की में सेकंड वर्लड वार ते फ्रस्ट वर्ल्ड वार होए है यह में दी तिजी वर्लड वार नाई हुए रबकर के दा चंगा है इस करके एक झाज़टा वर्गनेजेशन बणाई गई लोदा टीग नाम रख्या गया ेनईटेड आत्लांटिक चाल्टर जेदे करके यूएन शब्द भी कोईनों नहीं किता उन्हें ये सारा कॉंसेप्ट बाकी देशना दे नाल डिसकस किता ठीक है तो खेर इस तरीके नाल यूएन बने यूएन अपने आपके में कम करदा है बचे यूएन दे अंडर ओर्गंज ने जड़ असेंबली जिनने यूएन दे मंबरा जिमें होना एस्टम यूएन दे 113 मेंबरा 193 सारी हो दे मेंबर ने साउट सुडान 2011 चे लास्ट मेंबर बने आ सी एमी यूएन दा दुज्जा ओर्गन स्क्योटी कॉंसल जिड़ा लडाई चा गड़े रोखदा है वैसे रोखदा दे दे ऊफ्रांस, चाइन चैना यूके रशिया, फ्रांस, चाइन यूएसे 5 मेंबर पर्मानेंट, 10 मेंबर हों ने जिनना दोदो साल दी मैंबर शिप मिल दियर नॉन पर्मानेंट मेंबर ने जदोभे लडाईई दा फैसला हों दा है पंदरा प्रमानेट मेंबर मिलके कर देया, 15 चो पांच जडे परमानेट मेंबर हना, इना चो जे किसे ने ना कहती ता सब दी ना, इना को ते विटो पावर हा, बाकी 10 चो कोई विटो पावर नी, पर इना 15 चो जे कोई फैसला करोणा है ता 9 मनने चाहिए देया, किन्ने? 9, मानने लो 15 चो 14 मनने चाहिए, चाहिए ना कहला नहीं मनने या, तामी ना, क्योंकि यो 5 परमानेट मेंबर साथ, परमानेट मेंबर को केड़ी पावर हा, विटो पावर की, एक दी ना थे सब दी ना, ए दूसरा और गना इनू कहनदे UNSC, United Nations Security Council, तिज्जा जड़ा Economic Social Matter देख दाए, ओ और गना, ओदा नामा, ECOSOC, Economic and Social Council, ओ जड़े मैटरम उटरा, ओ देख दाए, चौथी और गना नामा, जड़ा Justice प्रवाइड कर दाए, ओदा नामा, International Court of Justice, ओदे चे 15 जजने, ठीका, त्यो निया कर देया, जड़े भी देश दा, कोई लड़ाई चागडा, ओथे बहुंच इनने ओर्गन होगे, चार, पंजबा ओर्गना जड़ा, जड़ा उनना देशा नूँ अजाद करौन दी कोशिश कर दा, जड़े अजभी गुलाम ने, ट्रस्ट शिप कॉंसल, तुसी गओ के सार कोई गुलाम देश ता है नी होनता, नाम अतर ज़े है, फिर ट्रस्ट सक्योर्टी कॉंसा, जड़े सेक्ट्रीर दे जर्नल्स कर्तर ने, ओही पूरे You detectors है। पहली गल, जेड़ा बंदा सेक्ट्रीर दा जर्नल्स कर्तर होगा, जर्नल सेक्टरी होगा, ओह पूरे यु वैंउन दा जर्नल सेक्टरी होगा, पहली गल पता लगी। है। को यं глत ना हूँआ तो वो श्याद P qua लेंड के पुर्टगाल-आ अर्स COM दनेना सबंदत रह работает कर दीस आरे-ले इस टैपookie isn говорит sunday जानदा है ठीक साली तो ने जानने दिका है किले सांद री चुने जानदा है आज ताक किसे इंडियन नू जर्नल सेक्टरी बढ़न दा मान हासल नहीं होया, एवी गालब फेक्टा आते इंपोर्टेंट आते सानू पता होनी जाई दिया, बच्चे मैं UN दे किन्ने ओर्गन्स गनाया थे आनू, 6, जे मैं पुछा इन्ना चो एक्टिव ली किन्ने काम कर दे आता, पंज, एड़ा एक्टिव नहींगा फिलहाल, ट्रस्टिशिप कॉंसल, जे मैं पुछा कि शेदे, शेदे हैड़कोर्टर किते है, तुसी को कि न्यू यॉर्क, किते है, तिर्फ एक नू शाड़के, इंटरनेशनल कोर्ट ओफ जस्टीज, जेदा हैड़कोर्टर तुसी कोगे, आने बहान ने मैं सारे था सारा यू एन पढ़ाता, बच्चे होन तुसी पुछोगे, सर, यू एन दे अंडर असी था बड़ा कुछ सुने है, वर्ल्ड बैंक, आई है, मैं अफ डवल्ड अपना फूड अग्रिकल्चर और्गनाईजेशन, वल्थ हेल्ड औ यूनेसको ए और्गनाईजेशन ने इनना धी गिंड़ती या 15, ए और्गनाईजेशन किसे ना किसे और गणनों रपोर्ट कर दिया, एक गल होर, यू एन दिया कर दिया, अजंसिया नी काम कर दिया, यू एन ने कई प्रोग्राम भी शेड रखे है, जिमें यूनाइटेड ने इन्वाईर्मेंट वास्टी एक प्रोग्राम भिणायाएं, UNEP, UN अले आने डिवेलपमेंट वास्टे वी एक प्रोग्राम भिणायाएं, उन्नों केंदिया, UNDP, United Nations Development Program, UN अलिया ने जेडे लोको उजड जान देयां, उनना वास्ते वी एक प्रोग्राम भिणायाएं, य विच हुंदा की किया, United Nations दे विच पहलना था हो दे या 6 ओर्गंज, फिर एक पास है United Nations दिया अजंसिया, एक पास है United Nations दे प्रोग्रम, फिर एक होर अजंसिया मिया, जेडिया United Nations दे ना सिधिया नहीं जुडिया, वो अड़ बनिया है पर उनने UN क्या सानु मिया अपने दी लेलो उनानों यूएन केंदा रिलेटर जंसी जेडियां डिरेक्ट यूएन दे अंडर पंदरा जंसी यां है आई एम एफ वर्ल्ड बैंक युनेस्को फूर्ड अगरिकल्चर और्गनाईजेशन इनानों यूएन केंदा उन द्वर्ड जर्नल सेक्टरी होंदा है वो यूएन दे केडे और्गन चौँं हो दै है कि WTO United Nation दी Special Agency होगी शायद नहीं वो Special Agency नहींगी और लेटर जंसी या बारों स्पोर्ट कर दिया UN नू इसे तरीके ना लहूर भी बहुत सारी यां अजंसियां ने International Atomic Energy Agency एहोजियां कई अजंसियां जडियां UN नू बारों स्पोर्ट कर दियां तो UN दा स्ट्रक्टर जा एक बार समझा आगया UN दे कई प्रोग्राम उनना प्रोग्राम चो एक प्रोग्राम बच्चियां वास्ते है उदा की नाम युनिसेफ उदे वास्ते उनना ने इंडिया चो किन्नू अपना ब्रेंड बेस्टर चुने आए क्रीना कपोर्णू मैंनू वर्ल्ड वारतोबाद बनेया सी क्योंकि बच्चेयां दा आंडर खनवास्ते को कि बहुत बच्चेयां दे मपे उजडगे सी बड़े बच्चे अटड होगे सी ओना लड़ाईया चो उस परपसनल बनाया गया सी का वक्त दे नाल एदा नाम बदल के की राखता यईन युनिसेफ ठीक है उसतो बाद ये जे प्रोग्राम युंईटड नेशन दे केड़े औरगन नोहें रपोर्ट करदा है दो औरगन्स नोहें रपोर्ट करदा eu य निगरानी दा रखत है जरनल सेम्बली एदी जरनल सेम्बली निगरानी रखत दिया य ते एको सोट न प्रोग्राम UNICEF रिपोर्ट्स टू थले चार आप्शन बादनेंगे जर्नल असेंबली क्योटी कॉंसल ट्रस्ट्शिप कॉंसल के एको सौक सानुए लगूगा यह सवाल कितों लगपे पेपरांच पेपरांच सवाल कितियों मी बारों नहीं लगपे असल ची होंदा है जदो उसी करंट फेर्स पढ़दे है ना असी उनना दे मगर स्टैटिक इनफर्मेशन नो जानना दी कोशिश ही नहीं करदे इस करके आप बॉक्स दे विच जो भी मैं लिखिया है यह प्लीज एक गल क्लियर दास देओ जे पेपर चागया है कि इंडिया दा युनिसेफ नल जड़ा एग्रीमेंट होया है वोसे एग्रीमेंट दा नाम की है बेसिक कॉपरेशन एग्रीमेंट बसा समझेओ इंडिया ते युनिसेफ दा आपस्ट कड़ा अग्रीमेंट होया होया है बेसिक कॉपरेशन एग्रीमेंट ते इंडिया वद लो अमबैसडर किन्नू बढ़ा आ गया हो ना क्रीनाग पूर्णू जस्ट थलके जे क्रंट फेर नाल बच्चे अपने आपनों प्रपेर ना करो रीजनाल जे तुसी थोरोली ये क्रंट फेर कर लेना तो मैं गरंटी दिनना कि त्याव ते जरूर ये काम मौन गे नेक्स्ट महाराश्टराच नमें गवर्णर दी अपॉइंटमेंट होई है मैं केना इनना ज्यादा मैटर नहीं कर दाए इंपॉर्ट इनना ज्यादा इम्पॉर्टेंट करंट फेर नीगा त्यानु पस से पता होना चाहिए एक Constitution दे विच आर्टीकल 153 कहनदा है कि हर स्टेट दा एक गवर्नर होगा ठीक है एक गल हो आर्टीकल 53 यह बच्छे मैं बहुत important कहनना 7th constitutional amendment क्या गया सिगा कि एक गवर्नर एक स्टेट दे नाल किसे होर स्टेट दा भी हो सकता है एकल याद रखियो ठीक है 7th constitutional amendment 1956 चे क्या गया सिग कि एक गवर्नर एक स्टेट दे नाल किसे होर स्टेट दा अडिशनल चार्ज भी ले सकता है प्लस जां एक होर कम भी हो सकता है उन्हों नाल किसे union territory दा चार्ज भी दित्ता जा सकता है बच्छे पंजाब दे कुण टेक्स्टर दा सो अजादी दो बाद पंजाब दे पहले गवर्नर कौन सी इफ जा दी दो बाद पंजाब दे पहले गवर्नर चुंदू लाल तरिवेधी कोई दा सकता होना पंजाब दे गवर्नर कौन ने पंजाब की नाम होना था नहीं नहीं बच्छे मेरे दमाग चो निकल गया करेयो सर्च मेरे दमाग चो निकल गया इस प्रश्च कर लो ठीक है मैनेचर बागी लेख दा अब तो पहला पंजाब दे पहले गवर्णर गुलाब चंद कटा रही है ठीक है सौरी मैंनों याद आ गया पंजाब दे करंट गवर्नर ने गुलाब चंद कटा रही है जी पंजाब दे सब तो पहले गवर्नर अजादी तो बाद पंजाब दे पहले गवर्नर सीगे अपना चंदूलाल तरवीदी जी ठीक है जे मैं गल्त ना हुमा जदो 1966 च पंजाब ट्राइफेक्चर होया सी गा उदो पंजाब दे पहले गवर्नर बने डक्टर धर्मवीरा ते 1984 जदो ब्ल्यू स्टार ओप्रेशन होया ओस वैल पंजाब दे गवर्नर सी बीडी पांडे एंड 1984 दी एक जून जदो पहली वारे लौ पास होया के आज तो बाद पंजाब दा गवर्नर ही चंडी गड़ दा एडिमिस्ट्रेटर बनूँगा एवी ओद्धा सबतो पहली वार बीडी पांडे ने एक जून 1984 नू सामबया एवी गल समझागी एक इंपॉर्टन गल जदो 1960 जदो 1968 दी कत्ती अक्तूबर जा एक नवंबर नू पंजाब बनेया पंजाब दे नाल एक वक्री यूनियन टेरिटरी बनी सी केड़ी चंडीगड ता चंडीगड दे पहले चीफ कमिशनर दे तौरते महिंदर सिंग रन दा आवाने अपना काम समबया सी 1984 तक चंडीगड चीफ कमिशनर अड़ हूंदा सी पंजाब दा गवर्नर अड़ हूंदा सी 1984 दी एक जून नू नोटिफिकेशन आई के पंजाब दा गवर्नर ही चंडीगड दा चीफ कमिशनर होगा ते बीडी पांडे ने पहले तौरते यह उदा संबया पंजाब दे क्रंट गवर्नर जावे कि नाए बादी गल पर एट लीस्ट त्यानुए पता होना चाहिदा है कि Constitution दा आर्टीकल 153 कहनदा है कि देर शेल भी गवर्नर आफ इच स्टेट पर 1956 उन्नी सो श्पंजाच होई 7th Constitutional Amendment तो बाद बच्चे एक लियर हो गया कि जड़े अपना एक गवर्नर होनगे न व एक तो वद स्टेट ना दे गवर्नर हो सकते है उन्नों एक तो वद स्टेट ना दा अडिशनल चार्ज दिता जा सकता है नेक्स उस तो बाद बच्चे अगे अपने कुल आ गया 16th Finance Commission किया अपने कुल 16th Finance Commission 16th Finance Commission मैं एक गल बच्चे तो उन्नों बड़ी क्लियर करना कि वट कृष्टेट थे सियाजनने कुछ पैसे सेंटर को जल ज़न दे सेंटर को बहुत बड़ा हिस्से आजान दिए हैं पैसा लौने कोशी पर्सेंट स्टेटा ना बंध दाए इस dispatch बड़ा शyin होलi कह रहे होकि इन ना मंदाइर कौन कहननदाए एदे वास्ते रफद साल बाद एक कमिशन बनधर फाइनांस कमिशन केथा कमिशन पाइनांस कमिशन इज कॉंस्तिटिवीशन बॉड़ी अंड़ पार्ट tu V लव अफ दी Constitution, आर्टीकल 280 च किया है कि there shall be a Finance Commission, एक chair person होंदा है ते बाकी member होंदे है, इन्हादे सारे rules पार्ली मेंट बनाऊ दी है, एक commission बनदा है, एक center सरकार नो एक कहनदा है कि अगले 5 सालां वासते, अगले 5 सालां वासते, center अपनी कोल कमाई दा ऐने परसेंट स्टेटा अगले 5 सालां चा, पैसा center ने स्टेटा नो किनना देना है, वर्टीकल इथले नो किनना देना है, ते फिर स्टेटा चो horizontally के हमें मंडना है, एक finance commission दा सूगा, इस वार finance commission दे जड़े chair person ने जिनना दा नाम बढ़ा important आपे पर्च ओन दा होगा, अरविंद परनागडिया, की नाम होना दा, अरविंद परनागडिया chair person ने, एक खबर पता क्यों बनी, ओ दे कोई, ओल आई सी गे, member ल not a permanent body, तो सी कहो के बच्चे एदा की मतलबा की permanent body नहींगी, एदा पर मतलब है या, दस्तो बच्चे एज़ेटा मैं होना दस्या सोड़ मां finance commission, इनने केड़े साल तो लेके, केड़े साल तक ली पैसे दी वंड करनी है, अब भी तो लेके, कती तक, साल केड़ा चल रहे है, चौवी, चौवी ते पचीच जदो इने वंड बारे दास्ता फिर खतम, इट मींज, इट इस नौट अ पर्मेनेंट बॉडी, लेक्शन कमिशन पर्मेनेंट बॉडी या, एक वार लेक्शन कमिशन बन गे, उनना ने 6 साल वोट आप वाई जानी है, ए नहीं के उनना दी त चैंटर सरकार ने टैक्सां दी डिस्ट्रिबूशन केमें करनी है, इस करके बन दा है, हर 5 साल बाद इननू बढ़ाया जान दा है, ते बढ़ा होदा काउना देश दा, प्रेजिडेंट, आर्टिकल 280 दे ते नू बन दा है, एदे एक चेर परसन हुन दा है, ते चार की हुन दे मेंबर, ते एक काल होर, जे कोई मनू पुच्छे की क्वालिफिकेशन केमें तैह हुन दिये दी, एरे वास्ते बकाईदा एक टैक, कि फाइनांशल कमिशन एक्ट 1901 बन जा, इट मींज पार्लीमेट तैह कर दिया, कि की क्वालिफिकेशन रखनी है, सब कुश, तो उमी से साथे देशिदा पहला फाइनांस कमिशन बने आ सी, केसी नियोगी साथे पहले फाइनांस कमिशन दे चेर परसन सीगे, तेन बड़े इंपॉटेंट, आ केड़ा चल रहे हो न, सोड मा, सोड में तो पहला केड़ा सीगा, पंदर मा, पंदर में फाइनांस कमिशन दे चेर केल कर सी के मैं गल्त भी हो सकता तुसी क्रॉस चेक करें एक पहले दे केसी ने ओगी चौथे दे राजमनार तुसी को बड़े कॉंट्रोवर्शियल रही इसी किसे कार्ण करके पहला चौथा तेरमा चौधमा पंदरमा ते सोड़मा ठीक है तो मेरे दमाग किसे ना किसे के चौध में फाइनास कमिशन जेड़े चेर परसंसी होना दा नाम पो लगया तो तेर मां चौध मां पंदर मां थोड़ मां चौथा ते पहला ये तुसी जरूर याद करें हो ठीक है नेक्स्ट उस्तो बाद तो इतना कर दें आप इन्हों इत्थी कंप्लीट कर दें बाकि अ अज नहीं नहीं अ अजी तो आपना है गया है चेर मैं ऑफ बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज ऑफ फॉर्ल्ड इकनोमिक फॉरुम के मैं थोड़े नहीं अल आडरेडी डिसकस कर चुक हैं एवर्ड इकनोमिक फॉरुम एक इंटरनेशनल फॉरुम मां एक ग्रूप ऑफ कंट्रीज ग्रूप ऑफ मेंबर्जा जड़े दुनिया दी एकॉनमी नूँ जड़े अर्थवस्थान उपर बावत करना ला से गठना तो ओधे फांडिंग मेंबर अपने आपनों डवल्यू एफ दे बूर्ड ऑफ ट्रस्टीज दे मेंबर्च कनवर्ट करौन जा रहे है तो डवल्यू कंट्रीज ने मिलके 1975 बनाया थीगा ठीक है नेक्स्ट उस्तो बाद इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड उसी होने बच्चे एक सुनेया होना मेरे को लों यूएन यूएन दिना स्पैशल अजंसिया दे विच्चों एक अजंसी या है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड हैमती बनी होई है कि वर्ल्ड बेंक दा जड़ा ओ होगा प्रेजडेंट होगा ओ हमेशां अमेरीकन होगा आई एमफ दा जड़ा एमडी होगा ओ हमेशां यूरॉपियन अमीर देशा दे अपने चोचले जिन्वापा पंजाब बीच कहा सकते है 1944 एक अमेरीका दा पेंड सी ब्रेटन वुड उथे को कॉनफरेंस ओई इसी ब्रेटन वुड कॉनफरेंस ओठे बैठके तिन मॉनेटरी संस्थामा पैसेनाल सबंदत और इचेशन बनाओन दी कलपना किती गई सी इमेजीनेशन किती गई सी, IMF, IBRAD, International Bank for Reconstruction and Development, बच्चे ओही अग्गे जाके World Bank बन गया, एक GAT, General Agreement on Trade and Tariff, जो अग्गे जाके 1 January 1995 1995 1995 नू WTO बन गया, तो तिनने संस्थामा उथे बैट के निकली मीटिंग चो बनियां सी, ओस मीटिंग अधा ओफिशल नाम सी United Nations Monetary and Financial Conference, लोग से बैठ के ही यह दी कलपना किती गई, दो चीजा ने, एक World Bank, एक IMF, दो में मिलके काम कर दी आए, ए दिन दा है, जदो किसे देश दा GDP हे लजे, जिनू कहन दे है, बैलेंस ओ पेमेंट क्राइसीज, वोल्ड बैंक पॉवर्टी टे डिवेल्पमेंट दे परपसली लोन दि दिसंबर 1945 चे बढ़ेंगा सी, एक मार्च 47 तो काम करना शुरू किता सी, एक अल बड़ी इंपोर्टेंट हा, एदा हेड़ क्वार्टर विशंक्टन डीसी चा, एधे जेडे भी देश दे अपनी करंसी जमा करूं दे है, वोदे वास्ते नामा SDR, Special Drawing Rights, एधी करंसी है, येन हो गया, चाइना दा, सुरी, पांड दा, यूवान दे पॉंड दे डॉलर, ठीका, एस करंसी दे विच तुसी ते अपना पैसा जिड़ाए, वो जमा करवा सकते हो, next, 190 मेंबर्स ने देच, तो SDR किस करंसी जो पैसा लेंदा है, एवी पेपर चाहा सकता है, येन होगी यूवान होगी, पॉड हो गया, डॉलर हो गया, तो एक करंसी उथे चाल दिया, ते उत्थों दी यड़ी अपनी ओफिचल करंसी होदा नामा स्पेशल ड्राइंग राइट्स, next, इंडिया दी एक मोस्ट इंपोर्टेंट अजंसी या, नेशनल इन्वेस्टिगेशन अजं इंपोर्समेंट अजंसी है, जिननों बॉम्बे ताज अटेक तो बाद बनाया गया, एंड एदे सदा नंद पसंत दाते, एदे नमें दीजी अपॉइंट किते गया, एदे पहलों ATS दे, जनिके महराश्टरा दी बड़ी मिशूरा ATS, एंटी टेर्रारिज्म स्क्राइड, ओधे मेंबर सीगे, साड़े देश चे Ministry of Home Affairs दे अंतरगत कम करना वाली अजंसी है, तो NSG, NIA, एथे होई हैं, अपॉइंटमेंट्स बरियां, important appointments कहों दिया हैं, तो ए बहुत important है साड़े वास्ते, नेक्स्ट उस्तो बाद आ गया, NSG, National Security Guard, तो National Security Guard ना रलेटेड भी अपा पहले ही खबर पढ़ चुके सीगे, ठीक है, तो इन्नों अपने को ला गया, Supreme Court Bar Association दे नवे परदान, अपना परदान, अपना परदान, कपिल सिबल नू चुने आए, तो ज़्यादा important current affair नहीं, बट फिर भी important सी discuss कर सकते हैं, पार्त दा चोन कमिशन, Election Commission of India, चानू सब नू पता है कि Election Commission दी शुरुवाद जड़ी सी, उपच्ची जनवरी 1950 होई सी, सूकुमार सेन, Election Commissioner ने पहले, चानू सब नू पता है कि Constitution दा पार्ट 15, Article 324 दो लेके 329, deals with elections in India, आर्टिकल 324, दे शल भी एलेक्शन कमिशन तो सुप्रिदेंडेंडेंस दी एलेक्शन ओफ लोगसभा, राजय सब प्रेजिदेंट, वाइस प्रेजिदेंट, स्टेट लेजिसिलेटिव असेंबली और स्टेट लेजिसिलेटिव कॉंसल्स इन इंडिया, मैं दास चुक किया कि साड़े देश चे एलेक्शन कमिशन केदे केदे एलेक्शन करमाँ दाए, लोगसभा, राजय सबा, स्टेट लेजिसिलेटिव असेंबली ते लोड़ पैंड ते स्टेट लेजिसिलेटिव कॉंसल्स एक्जिस्ट कर दिया विदा अनपरिशद, प्रे एस टेम साड़े एलेक्शन कमिशन दे विच एक सी एसी ने, चीफ एलेक्शन कमिशनर ने, रजीव कमार ते उना दे नाल, गनेश कमार ते सुखवीर सिंग संदू, उत्तरा खंड तों आई पीएस ऑफिसर रह चुके है, एक तो एलेक्शन कमिशनर निक्त किते गए है, 1989 1989 तो बाद, पहली बार एलेक्शन कमिशनर नो सिंगल मेंबर बॉड़ी तो थ्री मेंबर बॉड़ी चीव कनवर्ट किता आ गया सी, बच्चे तुसी मिन्हों सर्च करके दसो, वो वास फस्ट वुमेन चीफ एलेक्शन कमिशनर ओफ इंडिया, most important, सब तो पहली गल, मिन्हो लगदा है कि मैं ता डिगल क्लियर करती है, हाँ, एक होर सप्रीम कोर्ट बड़ी मिशूर जज्जमेंट, अनूप बनरवाल केस, अनूप बनरवाल केस 2003 तो पहला, सेलेक्शन कमिशनर दी अपॉइंटमेंट राश्टर पती करदा सी, पीम दे कहनते, पर हुन सलेक्ट इच तेन जाने होंदे है, प्राइम मिनिस्टर, यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर, जिन्मों भी पीम नाल लेके जाना चावे, इत्ते फिलहाल दी कड़ी है गया, होर मिनिस्टर, एंड लीडर अपॉजिशन, जे कर लीडर अपॉजिशन नहीं है ता लीडर अप सेकंड ला करता, और जीव कमार पच्ची में चीफ एलेक्षन कमिशनर ने, इंडिया दे वेचे का संस्था है चौक सी अयोग, इंगलीश चो दे वास्ते शब्द वरतिया जंदा बच्चे, विजिलेंस कमिशन, साड़े देश दे वेचे 1964 दे वेचे कमेटी बनी सी सनाथनम कमेटी, स सनाथनम कमेटी दा काम सी गा, साड़े देश चे प्रवेंशन ऑफ करप्शन नो ते एक कमेटी सी गी, ओस कमेटी ने किया कि साड़े देश चे एक विजिलेंस कमिशन होना चाहिए दा है, तो गॉर्मेंट ऑफ इंडिया ने 1964 चे विजिलेंस कमिशन इस्टैबलिश किता, एक्ट नहीं पास किता, मतलब वो स्टैचुटरी बॉड़ी नहीं सी, वो एक एक अग्जेक्टिव बॉड़ी सी, 2003 च पार्लीमेंट ने फिर एक्ट पास किता, CVC एक्ट, तो इस बॉड़ी नो स्टैचुटरी बॉड़ी बनाता, फिल हाल दी कड़ी खबरांच के हुआ, क बाकी कमिशनर्स हुन दे है, जिनना दी अपॉइंटमेंट देशता, प्रेजिडेंट कर दा है, तेन मेंबरां दी कमेटी दे कैन थे, फाइमनिस्टर, मॉर्मनिस्टर, एड़ दीटर अपोजिशन, जादी जानकार लिए 10 दा, बच्चे दी टने और हुन दी है, 65 येर्ज of age, और 4 years, whichever is earlier, पहली बार कोई हैगा, 4 years दे टने और, 5 नहीं जा, 6 नहीं, 4 years, ये बहुत कंफ्यूज कर दी है, बहुत सारे बच्चे थे गलती कर दे है, ठीक है, तो एवी मैं तन्वाल मुस्ट क्लीर करता, तो बड़ी इंपोर्टन चीज है, next, उसी दस्या, याद करो, म जेड़ा New York च बेस नीगा, नीदर लैंड दी, एग, कैपिटल दे विच है, उथे एक बिल्डिंग जेदा नाम Peace Palace, उथे International Court of Justice, Lebanon दे दवाफ तलाम, नूं, International Court of Justice दा परदान चुणे आगिया है, President चुणे आगिया है, International Court of Justice किने जाज होंदे है, बच्चे 15 जाज होंदे है जेड़िच, पैलीगल, नौ साल वास्ते चुणे जान दे है, वो मेंबर, उदे चोंहीं, जदो मीं उन्नानों मुक्का मिले, नियोरटी वाइस, ता उन्नानों कोश समेली, जिनने नौ साल चो सम्मा बचे आगिया है, इंटरनेशनल Court of Justice जेड़े है, उन्नाने जूलिया सुबिन डाइड उगाड़ादे ने, उन्नानों वाइस प्रेजनेड चुणे आगिया है, एदेच पंदरा जाजने, इनना पंदरा जजजानों यूएन दी जर्नल सेंबली ते स्क्योटी कॉंसल चौंदी है, एक जाने दी टन्योर नौ साल हुंदी है, इंडिया वन्नों जड़े क्रंट कैस्त हैं, उन्ना दा नामा दलवीर पंडारी, वो ऐजे मेंबर काम कार रह है, उन्ना नो पहलना दो हेर बारा तो लेके की तक चुड़े आगया सी कि उस तो बाद उन्ना नो दुबारा फिर रियो पाइंट कर लिया गया सी, दूसरी इंपॉर्टन गल, इंडिया दे एक जाज सीगे नगिंदर सिंग, जड़े इकलोते इंडिया ना जड़े किसे व रितू भारी इनना ने उत्तराकंड दे पहले वुमेन चीफ जस्टीस होन दा मान हासल किता है, तो चीफ जस्टीस ना रेलेटेड मैता नो कोश गलना दासी दितना सप्रीम कोड दे वेच पहली वुमेन जस्टीस जड़े गए सी कि शीवास फातीमा बीवी, मोस्ट सब तो पहला कलकत्ता, फिर मदरास, फिर बॉंबे, फिर चौती हाई कोड बनी सी, अलाबाद हाई कोड पंजाब एंड हर्याना हाई कोड जड़िया, अस्तित्व चाहिए है, पहला पंजाब हाई कोड नी सो नीच बनी सी, तो ए मैं ता नुदासी दितना, सब्सक्राइब करना है, तो उमीद करना है कि एक गलत है, उनुसम जागी होगी, पाकि जिमें एक करेंट अफेर देनाल कुछ स्टैटिक होंदे है, तो मैं नाल दीनाल कबर करना, नमी सरकार बनतो बाद, चेर मैं निया दितिया जा रही है, मैं पहला भी दास चुक्या है, इशोर मकवाना नुन नैशनल कमिशन फोर शडियूल कास्ट दे नमें चेर परसन अपॉइंट कर दिता गया है, बड़ी इंपोर्टन गल है, बचे कॉंस्टिट्यूशन दे विच आर्टिकल 338 दे विच एक गल लिखी हों दी सी, स्पेशल आफिसर फोर शडियूल कास्ट और शडियूल ट्राइब की एक होगा, पर बाद चे लोड महसूस होई कि सानु नैशनल शडियूल कास्ट दे शडियूल ट्राइब्स दे हकां वास्टे एक स्पेशल कॉंस्टिट्यूशनल बॉडी जाही दिया, इसे करके आर्टिकल 338 दे विच 65th कॉंस्टिट्यूशनल अमेंडमेंड करके कांस्टिट्यूशनल बॉडी बनाएं गई, नैशनल कमिशन फोर शडियूल कास्ट और शडियूल ट्राइब्स फिर पता लग गया कि शडियूल कास्ट दिया प्राबलम्स होर ने शडियूल ट्राइब दिया होर 89th constitutional amendment 2003 अटल ब्यार इवाज पाई दी स फिर एक नमी बॉडी बनाएं गई, 338 आर्टीकल ता दे दिता गया, नैशनल कमिशन फोर शडियूल कास्ट नो, 338 A दे तहत बना दिती गई, नैशनल कमिशन फोर शडियूल ट्राइब, सो ए एक चेंज देखन दो मिलेया है, तो उस्तो बाद ता पिछे जे जाके 338 B दे तो 89th constitutional amendment तो बाद होन दो commission exist कर दिया, नैशनल कमिशन फोर शडियूल कास्ट नैशनल कमिशन फोर शडियूल कास्ट नैशनल कमिशन फोर शडियूल कास्ट ने चेर परसन ता किशोर मकवाना जी ने, नैशनल कमिशन फोर शडियूल ट्राइब, नैशनल कमिशन फोर बैकव 338 चौन दिया एक 338 A चौन दिया एक 338 B चौन दिया तो इन्नी इंपोर्टेंट गाला सो बहुत अपानू इन सारी है ची जानू नाल नाल त्यार रखना बेना अलेक्शन्स तो बाद नाइब सिंग साइनी हर्याने दे 14 मुख मंतरी बने है लाडवा कॉंस्टिट्वेंसी कुर्क शित्तर तो जित्ते है 90 सित्ता सी हर्याने चौटी एड़ सित्ता नूं चों काउं बीजेपी जित्ती है ते मजौर्टी हासल किती है हर्याना दे पहले मुख मंतरी बीडी शर्मा सीगे पजनलाल हर्याने दे अब तो लंबे रहन वाले मुख मंतरी है क्योंकि 1967 पंजाब तो अड़ होके हर्याना एक वक्री कॉंस्टिट्वेंस वक्री स्टेट बने आ सीगा तो important current affair next गाल कर दे हम बच्चे जम्मु कश्मीर दी उमर अबदुल्ला ठीक हा फार्क अबदुल्ला दे बेटे जम्मु कश्मीर च युनियन टेरिट्री बननतो बाद पहले सीम बने हा उन्हा दे फादर फार्क अबदुल्ला अब तो लॉंग सर्विंग सीम हा जदो प्रदानमंत्री रहे सीगे ठीक है उन्ना दे एफर्ड दी सीगे के इंस्ट्रुमेंट आफ अक्सेशन साइन होके जम्मु कश्मीर पार्त दा हिस्सा बन गया खेर गडी ओथे सरकार बनीया ओ इंडिया अलाइंस कॉंग्रेस ते नैशनल कॉंफरेंस ने मिलके ओथे सरकार ब इस इटा पूर्टी टू सीट्स जडिया ने ओ नने नैशनल कॉंफरेंस ने बीजेपी ने आई थी तिनक उनफी सीटा जटिया पर और है नीसी एस इटा कॉंग्रेस ने एक सीपी एम सो ब्यारी प्लस शेपलस एक पूर्टी नाइन मजॉर्टी हासल कर लिया ना ने जम्म तो एक बॉड़ी बनाई जड़ी साथे देश्ट टेलीकॉम सेक्टर नू रेगुलेट कर दी है इस स्टेटरी बॉड़ी जिन्नू 1997 च बनाया गया साथे देश्ट टेली कम्मुनिकेशन दी ग्रोथ हो रही सी ए टेली कम्मुनिकेशन कंपणियां लोग कांते तक्काना करन जहां इना च आपस च फेर कॉम्पिटीशन रवे एर रूल्स दे अकॉर्डिंग चलन इस करके ट्राई दा निर्मान किता आ गया तो ट्राई दे नमे चेर परसन निल कमार लोहोती नू लाया गया है ठीक है तो जे किसे बंदे दा ट्राई ज कोई मसला किसे एक कंपनी दा ट्राई ते कोई उल्जिज़े पिर वो ट्रिबीनल च जा सकता भी ता मसला सेड़ च जानदा है प्राई दा जे कोई डिस्प्यूट हो जे इसे भी टैली कॉट्रीटी नौ पर ट्राई नट जा सकता है तो यदिक दा नामा टेली कम्म्निकेशन डिस्प्यूट्ट ऐड कि से पिटे नारेन जानु बच्चे सब नू पता है कि Constitution च बहलना Tribunals दा कोई concept नी सी सिर्फ इको टाइप निया Tribunals साड़े Constitution च मैंचन सी गियां Barter Dispute Tribunals पहली बार बाकी तराद या Tribunals दा concept आया जदो असी देख्ख्या 42nd Constitutional Amendment इंदरा गांधी ने Constitution च पार्ट 14A एड किता Tribunals ओदे च भी दो तरकां दिया Tribunals बनाईयां सी ठी आर्टिकल 303A ते 303B फिर च दो तरीके दिया Tribunals दिया Administrative ते Non-Administrative Tribunals तो फिर Administrative Tribunals नो भी दो तरीके दा बरख्या सेंट्रल एडमिस्ट्रेटिव ते स्टेट एडमिस्ट्रेटिव ते स्टेट एडमिस्ट्रेटिव बाकी उतरा गिया Tribunals जडियां पर्शाशन नाग सबंदत नहीं गिया जिनना चे ट्राइदी आगी सेबी ट्रिब्यूनल उनना दी इनवाइरमेंट आले आदी एंजी टी ओ सारियां 323 बीच आगियां तो जड़े बच्चे ने Constitution दा पार्ट 14A जा आर्टिकल 323A के 323B नहीं पड़ेया आइंडली पढ़ लो इंपॉर्टेंट आ बच्चे तो उत्थो निकल के ओंदाए के ट्रिब्यूनल दा कंसेप्ट ते गलत प्राइगी बड़ी इंपॉर्टेंगला जानू सबनों पता बच्चे कि सड़े देश चे एक नालसा है 1987 चे लीगल सर्विस अथोर्टी एक्ट पास होया सी आखी लोगका नूँ फ्री लीगल एड दिती जावे जेडी 42 मेंडमेंड दे विच्च नालसा दे एक्ट बनतो पहला ही फ्री लीगल एड़ दा कंसेप्ट शुरू हो गया सी जिमें पी याईयल दा कंसेप्ट जड़ा सीगा वो जस्टिस भगवती ने शुरू किता लोग अदालता दा कंसेप्ट 1982 च गुजरात ने शुरू किता फिर इस एक्ट नूँ 1987 च बनाया गया 95 दे विच इंप्लीमेंट कर दिता गया वो दे तहत किया गया कि नैशनल लेवल ते नैशनल लीगल सर्विस अथोर्टी लिगल सर्विस अथार्टी युज़े लोग का नू लीगल एड नहीं मेल पौँदी उनना लीगल एड़ दा प्रबंद किता जाए उन्हा वास्ते सू उस इंटेंशनज दे नाल नाल सा साल साढ़ दिस्टिक लीगल सर्विस अथोर्टी बनाए गई गई नैशनल लीगल स तेड़ी अपने होन चीफ जस्टिस ने सॉरी मेरे दमाग चे नाम होन को मरे आए आनी दिया है तेड़ी नेक्स्ट सिनियर मोस्ट जाज हुंदे ने संजीव खन्ना ने जड़ी ओ होन ओदे एग्जेक्टिव चेर्मेंड ने जानू सबनू पता है कि साथे जड़ी चीफ जस जस्टिस होन देना पी ओ एग्जेक्टिव चेरमेंड नी रहन गे ओ बन जान के पैटरिंग चीफ औफ नाल्सा जड़ी दुझे नंबर दे जगह ते ओन के ओ बन जान के एग्जेक्टिव चेर परसन तो उमीद करना कि यह कंसेप्ट भी ता नो बहुत अच्छे तरीके न बहुत इंपोर्टेंट है इंडियान अलंपिक एस्सोसियेशन देखो बच्छे अलंपिक्स दे विच्छ इंडिया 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 वन्नों जो तर्जमानी करने वाली संस्था जड़ी इंडिया अलंपियंस नो त्यार कर दिया तैट इस इंडियान अलंपिक एस्सोसि तायाची बनाइन गई इसी सिर्धेजान का दी जानका दिर्द्धान दारोब जी टाठा इंटरनेशनल खेच अनुन्ग अन्ड अलंपी कमेती नी अगले साल 1928 उैड़ को गनाइज भी करता थी साध्डे देश दे विछ लंपिक्स ली प्लेयर्ट त्यार करनू लेके साध्डे प्लेयर्ट दे अकॉडिंग ही कम कर रहे है कि नहीं उन दे बणाय हुए रूजullen दे तहत ही चल रहे है कि नहीं अजञी प्लेयर्ट ये जी निद लुकorfาก रहा है अच्छे SSB, तुसी ना मिलनू शायद पता नहीं कि तुसी आज शब्द सुन आए के नहीं, CAPF, Central Armed Police Forces, अड़े देश चे हो, मनिस्ट्री दे तहट कुछ पुलिस फोर्सी हो दिया है, बहुत नहीं, असाम राइफल, सबसो पराणी है, Border Security Force, जड़ी पाकिस्तान ते, अफगान पोच तो लेके, इंडोस्तान पट्रोलियम तो लेके, सारी यां, PSU दी स्क्योर्टी दिन दिया, CRPF, देश दे अंदर के ते, रॉइट्स हो जाना, दंगे हो जाना, जहां, इंटर्नल स्क्योर्टी है, जो लो हो जीन, अक्सलिसम वगारा, CRPF का मौन दिया, इंडो तिब ओफिशल्स नो स्क्योर्टी प्रवाइड करूं दिया, तो ये सारी ये साड़िना, आम्ड पुलिस फोर्स इसने, की का, तो हथ्यार बंद दस्ते ने, ए मिनिस्ट्री ओफ हो जान दिया, इनना सारी यां दे मुखी हों दिया, हैड हों दिया, उनना बच्छे DG कहन दिया, तो ऐसे तरीके नार ही एक है किया, शिशस्तर सीमा बल, जड़ी नपाल थे पुटा आन बॉर्डर दी स्क्योर्टी देख दिया, तो जीत सिंग चौधरी नो, ओदे नमे DG अपॉइंट किता आ गया है, तो देखो किड़ी इंपॉर्टन गला, कल्दी कल्दी साड़ी जड तो प्राणी अथियार बंद दस्ता केड़ाए, आम्र पुलिस फोर्स केड़ी या, एदा जन्म कदों होया, एक किस परपस लिया, कली कली दा बच्चे परपस मेहता नो दास्ता, मायलमार बॉर्डर थे, बर्मा बॉर्डर थे, पाकिस्तान थे, बंगलादेश बॉर्डर अधिया पबलीक सेक्टर इंटरप्राइज इस नो बचान वास्ते एंटर्नल स्क्योर्टी नल सबंद थे, चाइना बॉर्डर थे, अधिय पॉलिटीशियंस थे, सिनियर ओफिशल्स नू जिनानू थ्रेक्टा स्क्योर्टी प्रवाइड करॉन वास्ते, एन एस जी, पैसा खराब होता इन जानाइक हो सब्सदय पैसा खराब होता सब्स में इसें दुची फर्म न van नाम हा सिट्री कंस्ट्रक्शन कंपणी उन्हों सी कहने है बैड बैंक वो सारे बैंक आदा एनपी लेकर कड़ाउन दा कमकरदी अपने तरीके ना ला चाये तान जिननाने पैसा दब्बे अ तक केशाई ना प्यार ना उन्हादी मदद करके कि तारी स्पोर्ट करदने जिए मर जी करके इन्ह बैड बैंक दा कॉंसेप्ट केंदे है एसिट री कंस्ट्रक्शन कंपणी फिर उना बैंका नूँ वापस कर देंदी है जो भी उच्चो भी चुलैन देन करना लेके एक सरकारी फर्मा तांकि बैंका दा मर्या होया पैसा ताकि से भी रूप चे सरकार वापस लिया सके एक कंसेप्ट जड़ाए एक है का बैड बैंक दा कंसेप्ट तांकि बैंक का दिया आपनिया बैलेंस शीटां साफ सुत्रियां लगन ते उनना दाते आना तुझे पास से अपनी प्रफॉर्मेंस बदा आनते लगे एनपी एजनों कठा करन दा प्रेशर उनना ते कठाया जा सके तो एस बैंक दे नमें चेर पर संपी संपोशनों निफ्ट किता गया है तो कईवरी बंदा समझे दा नेशनल एसेट रीकंस्ट्रक्शन कंपणी है कि यह पार्त देई बैंकिंग सेक्टर देवे चुसुदार करन वास्ते दो है यार दो देवे चेक एक्ट ले अंदा सी सरफेशी एक्ट आकि जे किसे बैंक दा पैसा घुब वी जावे ओ एर-सी नू ऐसेट कंस्ट्रग्शन कंपणी नू दे सके होदा ठेका फिर कई प्राइवेट कंपणी रीकंस्ट्रक्शन चाहियां पर गल्त कर लगाँ है तिर सरकार ने अपनी एक रीकंस्ट्रक्षन कंपणी बना ली तो दुझ्जे कड़ों आले हैं तो आप कड़ों दिया एक इस एक्ट दे तहत बढ़िया सरफेशी एक्ट दो ऐसे यार एक्ट सरफेशी एक्ट दी फुल फॉर्म बड़ी कंपलेक्स सा गूगल ते सर्च कर ले उसक्योर्टी आईजेशन मेंनों यादता है नी पर हाँ इन् इन रेलवे दे अधीन कम करता है यह नूँ उन्नी सो पांच च बनाया गया सिगा तेदा बेसिकली कम में या के साड़े रेलवे दा सारा परशाश ने देखता है तो रेलवे बोर्ड दे नमेस कत्तर अरुना नायर नूँ अपॉइंट किता गया है ठीकर पहला जादा तर सब्सक्राइब करते थे आई इस ऑफिसर हुंदे सी पर हुंड इंडियन रेलवे परसोनल सर्वीसिस्टों ही किसे बंदे नूँ रेलवे बोर्ड दा नमा सेक्टरी अपॉइंट कर देता गया खबरांच अजस्ट नाम इंपॉर्टेंट है ठीक है रेलवे डपार्ड रेल बच्चे बिम्स्टैक बिम्स्टैक दी फुल फॉर्मा बेयोफ बंगॉल इनिशेटीव फोर मल्टी सेक्टोरल टेकनिकल एड एकनॉमिक कोपरेशन आ इंडिया दा नक्षा आप बेयोफ बंगॉला एडे नेडे तेडे आडे देशां दा एक समूवा एड़ा की जून उन प्रियेट दा टाकाचा वक्त दे नाल एक नपाल एक थाइलेंड नपाल एक पुटान दो मेंबर इदे होर जुडगे अज बंगलादेश इंडिया मायनमार शिरीलंका थाइलेंड नपाल थे पुटान एक दो तेन चार पांच छे सथ अज येदे सत्त मेंबर तो एक नपाल एक पुटान तो ये भी पेपर चाह सागए दे पर चाह गया कि दे फांडिंग मेंबर के डे सी बंगलादेश इंडिया शिरीलंका थे थाइलेंड नपाल पुटान ए बर्मा ए बाद चे दे मेंबर बने ये उन्नी सो स्तानवे चे बने या सी गया एक होर संस्थ अल्यजद teenager अले अले विच्चे बने अले इंडिया शिर टीयंड नहीज ये इंडियंड जी सेख्टरी जर्नल बने है विस टैक एक होर संस्था बोह इंडियान ओशी अधियाँ शियश्जिशन कुनी अले सब्सके मेंड टेश compatible येज़ा देश बने क्वान runners दोसी हारान हो जोगे कि जिड़ा इदा लेटेस्ट मेंबर देश बने आएं ओ ता शेहर इंडियन ओशियन नल एस्सेटेड़ भी है नहीं तो बिमस्टैक वर्गी ही संस्था आयोरा भी है इंडियन ओशियन रिम एससेशन एरे बारे इन्फरमेशन कठी करनी है एदा है डिक वार्टर के या किने मेंबर लेटेस्ट मेंबर के ड़ा है विमस्टैक जदो मी बिमस्टैक अई ओरावरी खबर आजे जा सारक वर्गी खबर आजे गूगल सफ़के विक्कीपीडिया जाके देख्या करो यह प्लैनिंग कमिशन दे खाथ में तो बाद बनाया गया तब जान दिया कि 15 मार्च उन्नी सो पंजानू प्लैनिंग कमिशन बनेया तेरा अगस्त 2014 नो खत्म कर दिता गया ते उधी जगा ते नेशनल इंस्टिट्यूशन फॉर ट्रांस्फॉर्मिंग इंडिया एक जनवरी दो यार पंदरा तो बनाया चैचुट्री बोडी है इनी जस्ट एक्जेक्टिव बोडी है तेर मैं हमेशा है ला पीम होंदा है सबस्क्राइब जिए साइंटी का कशक्षपर्ट में रमेश चांद केतीबाडी एक्सपर्ट वी के पॉल पबलीक हेल्थ एक्सपर्ट एक होरा और विंद विर्मानी अर्क्षास्त्री ने यो मैं ताम दासी जिता बी वी आर सुब्रामनिया ने इनना नु लाकी खबर बन पुल फॉर्म किया किन्नू खत्म करके बने जिनू खत्म करके बने ओक दो बने आजी एलेश थे प्लैनिंग मिशन चीए फर्क का नीती योग्च ए आप डाउन अप्रोच होंदी सी मतलब उपरो नीतियां बनके थलेनू नीती योगवाले दावा कर देया कि ये बॉटम आ पार दें कर दें होने के पाई आपकी लेना ठीक है तो एधा चेर में ना मंत्री आए दा भी परदान मंत्री ही हुंदा सी ठीक है तो एगल अपनवाल मुस्ट कलियर होगी नेक्स साथे देश्ट सीजी ये पहली गल तुसी मेनों सर्च करके दसो कि सब्सक्राइब काईग कौना काईग इस एक कॉंस्टिटूशनल पोस्ट जेदा कमा ओडिटिंग तीजी ये फाइनास मनिस्ट्री दे अंडर डपार्टमेंट ऑफ अक्स्पेंडी चरदे विच बैन मिसी शीरी रूबे नों एक नमा सीजी अपॉइंट करता गया बच्चे लिकलती नाले नों क्याग नाल कि निफ्यूज कर लें दे है क्या कि ता कॉंस्टिटूशन चेड़ा अर्टी कर ला वोधी अपॉइंटमेंट कौन कर दा है कीसरा सवाल किने साल वास्ति क्या कि बंदा फास जनता है तो कुछ अपॉइंटमेंट्स टेडिया सब्सक्राइब होई है हां ए जरूरा कि कुछ सब्सक्राइब नमें कैबिनेट मंत्री अपॉइंट होए है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंग बड़ा इंपॉर्टेंट किक्षियत नहीं मौमिनिस् था रमन फाइनांस ते कॉर्परेट मनोहरलाल खटर हाउसिंग ते पावर तुब्रा मनिया जैशंकर और मिनिस्टर अक्स्टरनल फेर मिनिस्टर के वी एक शब देना वास्ते वर्तिया जा सकता है उस्तों बाद अगे आगे अपने कुल कुमारा स्वामी हैवी इंडस्ट्री प्यूश गोयल कमर्क्स मिनिस्ट्री धर्मिंदर परदान एजूकेशन तीता राम मंजी एमसमी रंजन सिंग एड़ेया ललन सिंग जिनननु कह दें पंचाइती राज सर्वनंदा सन्नोबाल ओड मिनिस्टर किंजरा रपू सिवल अवियेशन प्रिंदर कमार सोशल जस्टीस नेक्स्ट उस्तों बाद अगे अपने को लागे परलाद जोशी कंज्यूमर फेर जुआल और आम ट्राइबल फेर घिरी राज टेक्स्टाइल अश्वनी वैशनव रेलवे बहुत इंपॉर्टन नाम जोती राज सिंद्या कम्मुनिकेशन से भुपिंदर यादव इन्वाइर्मेंट विजिंदर सिंग कल्चर एंड टूर पॉलियम से मन्सुक मंडविया लेवर एंड यूथ अफेर्स इंपॉर्टन गल्ल तुसी दसो एताम कैबिनेट मिनिस्ट्र दे विच्छ तुसी मिन्न ए दसो रमनीत सिंग बिट्टू कोल इस मिनिस्ट्री दे विच्छ मिनिस्ट्र आप स्टेट दा चार्ज तो ए 2024 दियां ओ अपॉइंटमेंट्स सी जो जनवरी 2024 तो लेके आलमोस्ट अक्तूबर 2024 दे पॉंसेप्ट नू कवर कर दियां सी ठीक है हाँ ये दिच कोछ होर करेंट फेर्स अपॉइंटमेंट्स एड होई या विडियो नू होर थले एड ओन कर देता जाया करूँगा तो डिस सहूल तबास दे उमीद करता है कि तो नूए करेंट फेर्स बहुत अच्छे लगए होंगे थैंक यू